पूर्वी भूमि को लेने के लिए उसके कमरे में आए। जब वो उस कमरे में आई तो उसकी नज़र भूमि को ढूँढने लगी, लेकिन उसे भूमि कहीं पर भी नज़र नहीं आई। तभी उसकी नज़र वॉशरूम के पास गई। उसे लगा भूमि वॉशरूम में है, इसीलिए वह दरवाजे को खटखटाने लगी। काफ़ी समय से दरवाज़ा खटखटाने के बाद भी अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई। ये सोचकर पूर्वी ने दरवाजे खोलने की कोशिश की, लेकिन दरवाज़ा तुरंत खुल गया। दरवाजे खुलते हुए देखकर पूर्वी अंदर झांकी, लेकिन भूमि वहाँ नहीं थी। ये देखकर वह वापस से कमरे में आई और फोन करके अपने परिवारों को वहाँ बुलाने लगी। पूर्वी का फोन आने के बाद कश्यप परिवार भूमि के कमरे में आ गई थी। जब लता कश्यप पूर्वी को अकेले देखी तो वो पूर्वी के पास आए और कहने लगी, हमने तुमसे कहा था भूमि को लेकर आओ, लेकिन यहाँ तो अकेली हो, भूमि कहाँ है? लता कश्यप की बात सुनकर पूर्वी घबराते हुए कहती, बड़ी मम्मी, मैं जब इस कमरे में आए तब से ही मुझे भूमि नजर नहीं आई। मैं उसे फोन भी की तो उसका फोन ऑफ आ रहा है, मुझे नहीं पता भूमि कहाँ है। पूर्वी की बात सुनकर कश्यप परिवार हैरान रह गए। उसे इस बात की जरा ही उम्मीद नहीं थी कि भूमि इस तरह से गायब हो जाएगी। सुनील कश्यप लता कश्यप को देखते हुए कहने लगे, मैंने तुमसे कहा था ना, एक बार भूमि से पूरी तरह से बात कर लो, वह ये शादी करना चाहती है या नहीं, देख लिया ना, आखिर वह भाग गई। मुझे तो पहले से ही पता था वह लड़की शादी से खुश नहीं है, पता नहीं उसने हाँ क्यों कहा था। अपने पति की बात सुनकर लता कश्यप की आँखों में आँसू आ गए। वह रोते हुए अपने पति से कहने लगी, नहीं, मेरी बेटी भाग नहीं सकती है, मुझे लगता है वह यही कहीं होगी, हमें उन्हें ढूंढना चाहिए। लता कश्यप की बात सुनकर सुनील कश्यप गुस्से में कहते हैं, तुम्हें लगता है तुम्हारी बेटी यही होगी, शादी का जोड़ा बेड पर पड़ा हुआ है, इसे देखने के बाद भी लगता है तुम्हारी बेटी यही कहीं पड़ी होगी, उसका फोन ऑफ है और उसका बैग भी नहीं है, इसका यही मतलब है वह यहाँ से भाग चुकी है। अब तुम ही बताओ हम आहूजा फैमिली को क्या जवाब देंगे, हमारी तो नाक कटवा दी उस लड़की ने। अपने पति की बात सुनकर लता कश्यप जोर जोर से रोने लगी। उसे ऐसे रोते हुए देखकर पूर्वी उन्हें संभालने के लिए उनके पास आए और कहने लगी, बड़ी मॉम प्लीज आप रोना बंद कीजिए, हम भूमि को ढूँढने की कोशिश करते हैं, वह यही कहीं होगी, वह भला शादी छोड़कर क्यों जाएगी, वह तो यह शादी से काफी खुश भी थी। पूर्वी की बात सुन के लता कश्यप की नज़र पूर्वी पर चली गई। वो रोते हुए पूर्वी से कहने लगी, सही कह रही हो, पर तुम्हारे बड़े पापा ने कहा है तो उनकी बात भी सच होगी। यह बात सच है, पूर्वी यह शादी नहीं करना चाहती थी, मैं ही उसे बोली थी यह शादी करने के लिए आहूजा फैमिली एक अच्छी फैमिली है, उसने तो मुझसे कहा था वह शादी नहीं करेगी, मैं उसे ही जिद की थी शादी करने के लिए, मुझे नहीं पता था आखिरी मौके पर वह मुझे धोखा दे देगी। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि अब मैं क्या करूं? लता कश्यप की बात सुनकर सुनील कश्यप की नज़र पूर्वी पर चली गई। पूर्वी को देखकर उनके दिमाग में कुछ आया और वह दिनेश कश्यप के पास आकर कहने लगे, दिनेश, मैंने आज तक तुमसे कुछ नहीं मांगा, लेकिन आज बड़े भाई होने के नाते मैं तुमसे कुछ मांग रहा हूँ। मेरी बेटी तो पहले ही यहाँ से भागकर मेरी इज्जत को नीचे कर दी, लेकिन ये बात अगर आहूजा फैमिली को पता चलेगी तो वह लोग हमारे पूरे परिवार को बर्बाद कर देंगे। तुम्हें पता है आहूजा फैमिली कितनी ताकतवर फैमिली है। मैं चाहता हूँ पूर्वी आहूजा फैमिली के बेटे से शादी करें। सुनील कश्यप की बात सुनकर सभी हैरान रह गए। सबसे ज्यादा तो पूर्वी उसे इस बात की जरा भी उम्मीद नहीं थी कि ऐसा कुछ भी हो जाएगा। वह आस भरी नजरों से दिनेश कश्यप को देख नहीं रही। दिनेश कश्यप ने जब अपने बड़े भाई की बात सुनी तो उन्हें कहीं ना कहीं सही लगा कि उसका भाई सही कह रहा है। अगर भूमि के बारे में सभी को अभी पता चलेगा तो फालतू का बहुत बड़ा तमाशा हो जाएगा और मीडिया वाले भी यहाँ मौजूद हैं, ऐसे में पूरे न्यूज़ चैनल पर उस सब की बदनामी होगी। यह सोचकर उन्होंने अपनी पत्नी को देखा। उनकी पत्नी भी अपने बड़े भाई साहब के बातों को मंजूरी दी, जिसे देखने के बाद दिनेश कश्यप ने अपने बड़े भाई सुनील कश्यप से कहा, ठीक है, लेकिन शादी हो जाने के बाद ही हम तुरंत आहूजा फैमिली को बता देंगे सच्चाई। अभी हमारा बताना ठीक नहीं होगा क्योंकि मीडिया वाले को अगर यह बात पता चली हमारे साथ साथ उनके भी काफ़ी बदनामी होगी और मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहता। हम भूमि की जगह पूर्वी की शादी तन्मय से करवाएंगे और मुझे इसमें कोई भी आपत्ति नहीं है। वैसे भी तन्मय एक अच्छा लड़का है। अपने पापा के बात सुनकर पूर्वी का दिल जैसे टूटता जा रहा था। वह पृथ्वी से प्यार करती थी, वह भला किसी और से शादी कैसे कर सकती है, वह भी उस इंसान से जो इंसान उसे देखना भी पसंद नहीं करता। वह अपने पापा से मना भी कैसे करती, उसके पापा ने उसे हमेशा सपोर्ट किया है। सुनील कश्यप पूर्वी को देखते जिसकी आंखों में आंसू थे, वह जानते थे ये पूर्वी के लिए झटके वाली बात है। वह पूर्वी के पास आए और अपने हाथ को जोड़ते हुए उसे कहने लगे, मुझे पता है मैंने जो तुम्हारे पापा से कहा वह मुझे नहीं कहना चाहिए था, लेकिन तुम खुद सोचो अगर पूरे दुनिया को ये बात पता चलेगा तो कितनी बड़ी बदनामी होगी दोनों परिवारों की, और तुम्हें आहूजा फैमिली के बारे में पहले से ही पता है। मैं तुमसे भीख मांगता हूँ, मेरी इज्जत को बचा लो। सुनील कश्यप को ऐसे हाथ जोड़े हुए देखकर पूर्वी रोते हुए उनके दोनों हाथों पर अपना हाथ रखकर ना में सर हिलाते हुए कहने लगे, नहीं बड़े पापा, आपको मुझसे भीख मांगने की जरूरत नहीं है, मैं आपकी बेटी हूँ। जिस तरह से आपने भूमि को अपना बेटी माना है उसी तरह आप मुझे भी अपनी बेटी मानते हैं और आपका पूरा हक है मुझसे कुछ भी मांगने का। आप ऐसे भीख मत मांगिए, आप चाहते हैं तो ठीक है, मैं यह शादी करने के लिए तैयार हूँ। हालांकि उसका मन तो कर रहा था वह अभी तुरंत ना कह दे, लेकिन अपने परिवारों की हालत देखकर भला ना कैसे कर सकती थी। जब सुनील कश्यप ने पूर्वी की बात सुनी तो वह अपनी पत्नी लता कश्यप से कहने लगे, हम सब आ जा रहे हैं, तुम पूर्वी को पूरे तैयार करके लेकर आना और याद रहे पूर्वी का शक्ल दिखना नहीं चाहिए, वह घूंघट में रहे, हम नीचे सभी से कह देंगे, ये हमारे परिवार में परंपरा है, शादी से पहले लड़की अपना चेहरा नहीं दिखाती, लड़की अपना चेहरा ससुराल जाने के बाद ही दिखाती है। ये कहकर सुनील कश्यप अपने छोटे भाई दिनेश कश्यप के साथ वहां से चले गए। कमरे में बची थी पूर्वी, पूर्वी की मां जूही और लता कश्यप। लता पूर्वी को देखकर उससे माफी मांगते हुए कहती, मुझे माफ कर दो, मेरी बेटी की वजह से तुम्हें ये शादी करनी पड़ी, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने हमारे घर की इज्जत को गिरने नहीं दिया, हम तुम्हारा यह एहसान कभी नहीं भूलेंगे, तुमने अपने बड़े पापा और बड़ी मम्मी की इज्जत को गिरने से बचा लिया। लता कश्यप की बात सुनकर पूर्वी नम आंखों से उन्हें देखकर हल्का सा मुस्कुराई। पूर्वी को देखकर उसकी मां और लता उसे तैयार करने लगी। पूर्वी की आंखों में आंसू थे, वह बस एक बार पृथ्वी को कॉल करके यह बात बताना चाहती थी, लेकिन उसके पास पृथ्वी को फोन करने का मौका भी नहीं था। वह बस बेबस होके बैठे कर शीशे में अपना चेहरा देख रही थी। वह सब कुछ याद करने लगी जब पृथ्वी के साथ बिताई थी। Audio by Sakil J X zero seven. Purvi पूरी तरह से दुल्हन की तरह तैयार हो चुकी थी। जब पूर्वी की मां जूही कश्यप देखी तो उसकी आंखें छलक उठी। वह अपनी आंखों के कोने से काजल लेकर पूर्वी के कानों के नीचे लगाते हुए उसके बलाय लेकर कहती, बहुत सुंदर लग रही हो, मुझे पता है जिस तरह से तुम्हारी शादी हो रही है ऐसा नहीं होना चाहिए था, पर हम मजबूर हैं, तुम फिक्र मत करो, शादी हो जाने के बाद पूरे परिवार को हम खुद सच्चाई बता देंगे। अपनी माँ की बात सुनकर पूर्वी अपने आंखों के आंसू को पोंछकर हल्का सा मुस्कुराते हुए कहती, माँ आप लोग माफी मत मांगिए, बचपन से आप लोगों ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, मैं जो आप लोगों के लिए कर रही हूँ वह तो बहुत छोटी सी चीज़ है, इसकी जगह आप लोग अगर मुझसे मेरी जान भी मांग लेते तो वह भी मैं खुशी खुशी दे देती, मैं बड़े पापा और पापा का सर झुकते हुए नहीं देख सकती हूँ।
पूर्वी की बात सुनकर लता कश्यप उसके सर पर हाथ रखते हुए कहती, चलो अब हमें ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करना चाहिए, नीचे सब हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। ये कहकर उन्होंने पूर्वी के सर पर लाल दुपट्टा रखकर उसका चेहरा ढक दी। पूर्वी का चेहरा बिल्कुल भी नहीं दिख रहा था। ये देखकर जूही कश्यप लता कश्यप को देखती, फिर वह दोनों मिलकर पूर्वी को मंडप तक लेकर जाने लगी। जब वो दोनों पूर्वी को लेकर नीचे आए तब काजल आहूजा जूही कश्यप को देखते हुए कहने लगी, जूही जी पूर्वी कहाँ है? वो भूमि को लाने के लिए गई थी ना, फिर कहाँ चली गई? काजल आहूजा की बात सुनकर जूही काश्यप घबरा गई। घूंघट के अंदर छुपी पूर्वी भी घबराने लगी। घबराहट से वह अपने दोनों हाथ को मोड़ रे जा रही थी। उसे डर लग रहा था कहीं ये लोग पहचान ना ले। जब लता कश्यप देखी जूही कुछ नहीं कह रही है तो वह हल्का सा मुस्कुराते हुए काजल आहूजा से कहने लगी, काजल जी पूर्वी को किसी का कॉल आ गया था जिस वजह से वह बाहर चली गई है। आप फिक्र मत कीजिए, वह समय रहते आ जाएगी, हमें देरी नहीं करनी चाहिए, शुभ मुहूर्त निकल जाएगा। लता कश्यप की बात सुनकर तुलसी आहूजा वहां आती और काजल आहूजा से कहती, काजल यहाँ शादी तन्मय और भूमि की हो रही है, तुम उस लड़की के बारे में क्यों जान नहीं हो, वह आ जाएगी, उसकी बहन की शादी है, कहीं गई होगी, हमें समय बर्बाद नहीं करना, अब जल्दी से भूमि को लेकर चलो, मंडप के पास पंडित जी बुला रहे हैं। तुलसी आहूजा की बात सुनकर लता कश्यप पूर्वी को मंडप की तरफ ले जाने लगी। पूर्वी के कदम लड़खड़ा रहे थे, उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मंडप तक जाए, उसे डर लग रहा था, साथ ही उसे पृथ्वी की याद आ रही थी। वह चाहती थी बस एक बार कहीं से भी पृथ्वी को वह ये खबर पहुंचा देगी उसकी शादी हो रही है। लता कश्यप पूर्वी को तन्मय के बगल में बिठा दी। जब पंडित जी ने दुल्हन को देखा तो वह पूरी विधि के साथ पूजा करने लगे। पूजा करते हुए पंडित जी ने तन्मय से कहा, बेटा आप अपना हाथ आगे बढ़ाइए। पंडित जी की बात सुनकर तन्मय बेमन मन से अपना हाथ आगे रखा तो पंडित जी ने फूल और गंगाजल रखकर दुल्हन से कहा, दुल्हन अब अपना हाथ दूल्हे के हाथ पर रखेगी। जब पूर्वी पंडित जी की बात सुनी तो उसके हाथ कांपने लगे, उसका मन नहीं हुआ कि अपना हाथ आगे बढ़ाएं। दिनेश कश्यप अपनी बेटी की घबराहट को अच्छे से समझ सकते थे, लेकिन वो कुछ कह नहीं सकते, ना ही कुछ कर सकते। वह खुद मजबूर थे, ये सब करने के लिए उनके पास कोई और रास्ता भी नहीं था। वह अपनी बेटी की खुशी भी नहीं दे पाए। वह जानते हैं तन्मय बहुत अच्छा लड़का है, लेकिन उनको ये भी पता है पूर्व भी उनकी इकलौती बेटी है और उनके कई अरमान थे अपनी बेटी को लेकर। इस सिचुएशन में आने के बाद उनके सारे अरमान खत्म हो गए। उन्होंने मंडप के पास जाकर धीरे से पूर्वी से कहा, बेटा अपना हाथ आगे करो वरना किसी को भी शक हो जाएगा।
दिनेश कश्यप की बात सुनकर पूर्वी अपने ख्यालों से बाहर निकली। वह कांपते हाथों को आगे बढ़ाकर तन्मय के हाथों के ऊपर रखी। जब तन्मय ने महसूस किया तो उसे बड़ा ही अजीब लगा, क्योंकि यह वही महसूस थी जो उसे कल भूमि के घर के सामने महसूस हुई थी। एक पल के लिए उसकी नज़र पूर्वी की तरफ चली गई। पंडित जी फिर से मंत्र उच्चारण करते हुए अपना पूजा करने लगे। देखते ही देखते पंडित जी ने अपनी पूजा खत्म की और एक थाल तन्मय के आगे करते हुए कहा, बेटा दुल्हन की मांग में सिंदूर भर दो। जब सभी ने पंडित जी की बात सुनी तो उन सब के चेहरे पर घबराहट आने लगी, खास करके दिनेश कश्यप और सुनील कश्यप के। अगर सिंदूर देने टाइम तन्मय ने पूर्वी का चेहरा देख लिया तो बहुत बड़ा बवाल हो जाएगा। वह लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, इसलिए उन्होंने पंडित जी से कहा, पंडित जी हमारे यहाँ परंपरा है कि सिंदूर भरने समय दूल्हा लड़की का चेहरा नहीं देख सकता। दिनेश कश्यप की बात सुनकर पंडित जी मुस्कुराते हुए कहते हैं, जी मुझे ये परंपरा के बारे में पता है, दुल्हन के पापा आकर दूल्हे का आंख बंद करेंगे और दुल्हन की माँ आकर दुल्हन के घूंघट उठाने में मदद करेगी। जब कश्यप परिवार ने पंडित जी की बात सुनी तो उन सभी को एक राहत की सांस मिली। अब दुविधा यह है कि यहाँ पूर्वी मंडप पर है तो उस हिसाब से दिनेश कश्यप को और जूही कश्यप को जाना चाहिए, लेकिन आहूजा फैमिली की नज़र में भूमि दुल्हन के जोड़े में बैठी हुई है, उस हिसाब से लता कश्यप को और सुनील कश्यप को जाना चाहिए था। जब सुनील कश्यप ने ये देखा तो वह अपने छोटे भाई दिनेश कश्यप को देखने लगे। दिनेश कश्यप चाहते थे कि वह अपनी बेटी का कन्यादान करें, लेकिन शायद उनके नसीब में यह नहीं था, इसीलिए उन्होंने सुनील कश्यप को देखकर इशारा किया, जिसे देखकर सुनील कश्यप अपनी पत्नी लता कश्यप के साथ मंडप पर आ गए और पंडित जी के बताए हुए बातों को याद करके वैसा ही किया जैसा उन्होंने करने को कहा था। तन्मय ने अपने हाथों से पूर्वी की मांग में सिंदूर भरा। जैसे ही तन्मय ने पूर्वी की मांग में सिंदूर भरा, उसी समय पूर्वी की आंखों का आंसू नीचे जा गिरा। अब उसे वह सब कुछ भूला ना होगा जो उसने पृथ्वी के साथ बिताए थे। अब वह पृथ्वी की नहीं रही, तन्मय आहूजा की पत्नी बन गई है। अब उसका कोई हक नहीं है कि वह दूसरे लड़कों के साथ संबंध बना कर रहे। तन्मय सिंदूर लगाने के बाद थाल से मंगल सूत्र उठाया और पूर्वी को पहना दिया। ये देखकर पंडित जी मुस्कुराते हुए दोनों को आशीर्वाद देते हुए कहते, आज से आप दोनों पति पत्नी अब बड़ों का आशीर्वाद लेकर अपनी सुखपूर्वक जीवन को बिताए।
पंडित जी की बात सुनकर तन्मय और पूर्वी उठे, फिर धीरे धीरे करके सबसे आशीर्वाद लेने लगे। अब बारी आई विदाई की। पूर्वी की आंखों में आंसू थे लेकिन वो कोई देख नहीं सकता था, पर पूर्वी के पापा दिनेश कश्यप जानते थे पूर्वी अभी काफी बेबस होगी, इसीलिए उन्होंने तुलसी आहूजा से कहा, अगर आपको दिक्कत ना हुई तो क्या हम थोड़ी देर के लिए अपनी बेटी से बात कर सकते हैं? दिनेश कश्यप की बात सुनकर तुलसी आहूजा मुस्कुराते हुए कहती, हाँ जरूर, कोई पूछने वाली बात थोड़ी, यह आपकी ही बेटी है, आप दोनों आराम से अपनी बेटी से बात कर सकते हैं। जब दिनेश कश्यप ने तुलसी आहूजा की बात सुनी तो वह सुनील कश्यप के साथ पूर्वी को वहां से लेकर चले गए। वही तन्मय अब काफी ईटेड हो रहा था, उसे ये सब खत्म करना था, इसीलिए उसे अपनी माँ काजल आहूजा से कहा, अगर हो गया है तो क्या मैं चेंज कर लूँ, आप लोग आ जाइएगा, मैं फिलहाल के लिए घर जा रहा हूँ, मुझे इम्पोर्टेंट काम भी है। तन्मय की बात सुनकर काजल आहूजा कुछ नहीं कह पाई, क्योंकि वह अपने बेटे के बारे में जानती थी, उसके बेटे को इन सबसे कोई मतलब नहीं है। वही जूही कश्यप और लता कश्यप भी समझ सकती थी तन्मय की बात को, क्योंकि उन दोनों ने तन्मय के बारे में काफी कुछ सुन रखा था। वह दोनों जानती थी तन्मय को ये सब चीज ज्यादा पसंद नहीं आती है, जिस वजह से उन दोनों को उसकी बातों से कोई दिक्कत नहीं हुई। काजल अनुजा मुस्कुराते हुए तन्मय से कहती, ठीक है तुम चले जाओ, हम भूमि को लेकर ही घर आ जाएंगे। अपनी माँ की बात सुनकर तन्मय सीधे वहां से निकल गया। वो वहां रुककर और कुछ बातें नहीं करना चाहता था, वह जानता था बातें शुरू हुई तो खत्म होने का नाम नहीं लेगी, खास करके उसकी दादी की बातें, इसलिए वह जल्दी से वहां से निकल गया। वहीं दूसरी तरफ दिनेश कश्यप और सुनील कश्यप पूर्वी को लेकर एक रूम में आए। रूम में आते ही पूर्वी अपना घूंघट ऊपर की, उसके आंखों में आंसू थे। जब सुनील कश्यप और दिनेश कश्यप ने ये देखा तो उन दोनों की आंखें भी नम हो गई। आज उनकी वजह से पूर्व भी बेबस थी, उसकी कोई गलती ना होकर भी उसे यह शादी करना पड़ा। दिनेश कश्यप पूर्वी के पास आकर उसके आंसुओं को पोंछते हुए कहते, मुझे माफ कर देना बेटा, मैंने तुम्हारे अरमानों को आज खत्म कर दिया। मुझे पता है हर एक बाप का सपना होता है कि वह अपनी बेटी का कन्यादान खुशी खुशी करे, लेकिन आज मुझे ये नसीब नहीं हुआ, लेकिन फिर भी मुझे इस बात की कोई दिक्कत नहीं है। मुझे इस बात की दिक्कत है कि मैंने तुम पर जबरदस्ती रखकर शादी करवाया। मैं मानता हूँ तुम शादी इसलिए क्योंकि तुम हम दोनों भाई का सर झुकने नहीं देना चाहती हो।
लेकिन मुझे बुरा लग रहा है कि मैं इस कदर मजबूर हुआ कि मुझे ये कदम उठाना पड़ा। तुम मुझसे वादा करो कि शादी हो जाने के बाद पूरी तरह से अपना फ़र्ज़ निभाओगी। तुम एक पत्नी के साथ साथ माँ का भी फ़र्ज़ निभाओगी। कोई बाप अपनी बेटी का शादी उस इंसान से बिल्कुल भी नहीं करवाना चाहेगा जो इंसान पहले से एक बेटे का बाप हो, लेकिन तन्मय एक बहुत अच्छा इंसान है, वह तुम्हें खुश रखेगा, भले ही कुछ दिन वह परिवार तुमसे नाराज़ रहेगा ये सब जानने के बाद, लेकिन तुम उन सब की नाराज़गी को खत्म करोगी। अपने पापा की बात सुनकर पूर्वी उनके गले लग गई और रोते हुए कहने लगी, मैं आपसे वादा करती हूँ पापा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं कभी भी उस परिवार से अलग नहीं होगी। मैं एक अच्छी पत्नी, अच्छी बहू और एक अच्छी माँ बनकर दिखाऊँगी। आप लोग खुद को ब्लेम मत कीजिए। आप दोनों कोई मुझसे ज़बरदस्ती यह शादी थोड़ी ना करवाए हैं, हमारी यह मजबूरी है जो हमें ये करना पड़ा। आप दोनों कभी भी अपने मन में यह सवाल मत रखिएगा कि मेरी शादी ज़बरदस्ती करवाई गई है। ये शादी में मेरे भी साथ है, अगर मैं मना करती तो आप मुझे धमकी देते, तब मैं कह सकती थी कि आप लोग मुझसे ज़बरदस्ती शादी करवाए हैं, पर ऐसा कुछ भी नहीं है, तो प्लीज़ अब से आप दोनों कभी भी खुद को ब्लेम मत कीजिएगा। पूर्वी की बात सुनकर सुनील कश्यप जो अपने छोटे भाई के बगल में खड़े थे वह पूर्वी के सर पर हाथ रखते हुए कहते हैं, काश तुम्हारे जैसे संस्कार मैं अपनी बेटी के अंदर भी दे देता तो आज हमें ये दिन देखना नहीं पड़ता। मुझे माफ़ कर दो जो मेरी वजह से तुम्हें ये शादी करना पड़ा। अगर भूमि यहाँ से नहीं भागती तो तुम्हें ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता। आज तुमने मेरी इज्जत को बचा लिया है। सुनील कश्यप की बात सुनकर पूर्वी दिनेश कश्यप से दूर हुई और सुनील कश्यप को देखते हुए कहने लगी, बड़े पापा यह मजबूरी ही थी, अगर भूमि ये शादी छोड़कर नहीं जाती तो हमें ये दिन देखना नहीं पड़ता, पर अब जो हो गया सो हो गया, हम उस पर पछता नहीं सकते। मैं आपसे यही कहूँगी कि जब भी भूमि आए तो प्लीज़ आप लोग उन पर गुस्सा मत कीजिएगा, एक बार उनसे पूछकर देखिएगा कि क्या वह ये शादी करने के लिए राजी नहीं थी। पूर्वी से बात सुनकर सुनील कश्यप अपने आंखों के आंसू को पोंछ कर कहते हैं, तुमने सही कहा, किसी ना किसी दिन भूमि घर जरूर आएगी, जिस दिन वह घर आएगी उस दिन मैं जरूर उससे ये सवाल करूंगा। चलो अगर हम तुम्हें ज़्यादा देर यहाँ रखे तो आहूजा फैमिली को परेशानी होगी, उन्हें घर भी जाना है। सुनील कश्यप की बात सुनकर पूर्वी हाँ में सर हिलाए और वापस से घूंघट ले ली। वह जैसे ही घूंघट ली तभी दिनेश कश्यप और सुनील कश्यप पूर्वी को लेकर वापस से हॉल में आ गए।
लता कश्यप और जूही कश्यप अपने बेटी से बहुत अच्छे से मिली। जूही कश्यप का तो मन नहीं हो रहा था अपनी बेटी से दूर होने का, लेकिन वह अब कोई हक से अपनी बेटी को यहाँ रोक नहीं सकती। इसीलिए उन्होंने खुशी खुशी अपनी बेटी की अच्छे से विदा की। पूर्वी कश्यप परिवार को छोड़कर आहूजा फैमिली के साथ आहूजा मेंशन के लिए निकल गई। कुछ समय बाद पूर्वी आहूजा फैमिली के घर के दरवाजे के पास खड़ी थी और वहां खड़े होकर इंतजार कर रही थी कि कब तन्मय वहां आएगा, क्योंकि तन्मय के आने के बाद ही वह घर में कदम रख सकती थी। तन्मय जो काफी समय से कमरे में था, जब उसको पता चला कि उसे एक और रस्म करनी है तो उसे काफी गुस्सा आया। उसका मन तो नहीं था कि नीचे जाए, लेकिन आर्यन के समझाने के बाद वह नीचे जाने का सोचा। जब वो नीचे आया तो उसकी नज़र दरवाजे पर घूंघट में खड़ी दुल्हन पूर्वी पड़ गई। हालांकि उसे तो लगता था घूंघट के अंदर भूमि है। वह दरवाजे के पास आकर पूर्वी के बगल में खड़े हो गया। जब काजल आहूजा ये देखी तो वह अपने हाथों में पूजा की थाल लेकर आए और दोनों की आरती उतारने लगी। आरती हो जाने के बाद तुलसी आहूजा पूर्वी से कहती, बेटा अपना पैर आगे बढ़ाकर इस कलश में रखे चावल को नीचे गिराओ, फिर घर के अंदर प्रवेश करो। तुलसी आहूजा की बात सुनकर पूर्वी वैसा ही करती जैसा उन्होंने कहा था। वह अब तन्मय के साथ ही घर के अंदर कदम रखी। जैसे ही वह अपना पैर रखी, अचानक उसका पैर मुड़ गया। इससे पहले कि वह गिरती तभी तन्मय ने जल्दी से जल्दी से पकड़ लिया। एक पल के लिए पूर्वी घबरा गई, लेकिन दूसरे ही पल जब उसे एहसास हुआ कि वह नहीं गिरी तो उसने राहत की सांस ली। वह तन्मय का हाथ पकड़ते हुए हैं थाल से अपना पैर निकालकर घर के अंदर आने लगी। तुलसी आहूजा पूर्वी और तन्मय को सोफे पर बिठाई। जैसे ही वो दोनों सोफे पर बैठे हैं तभी रेहान जो आर्यन के गोद में था वह भागते हुए उन दोनों के पास आया। जब उसे पता चला कि उसकी मम्मा घर आ गई है तो उसकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। वह तो बस इंतजार कर रहा था कि कब अपनी मम्मा से मिले। शादी हुए तीन घंटे बीत चुके थे और पूर्वी को घर आए हुए भी दो घंटे बीत चुके थे। पूर्वी अभी भी घूंघट में थी, किसी ने उसका अभी तक चेहरा नहीं देखा। जब रेहान वहां आया तो वह मुस्कुराते हुए पूर्वी के पैरों से लिपट कर कहने लगा, मेरी मम्मा घर आ गई, मैं हमेशा मम्मा के पास ही रहूंगा। वह पूर्वी की गोद में जा बैठा और अपने छोटे छोटे हाथों से उसके घूंघट को उठाने लगा। जैसे ही रेहान ने उसके घूंघट को उसके सर से ऊपर किया, वहां मौजूद सभी लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। पूर्वी के बगल में बैठा तन्मय जो काफी समय से आगे देख रहा था, जब उसने अपनी तिरछी नजर से पूर्वी का चेहरा देखा तो वह भी दंग रह गया। उससे इस बात की जरा भी उम्मीद नहीं थी कि घूंघट के पीछे भूमि की जगह पूर्वी होगी। उसको तो ये देखकर काफी गुस्सा आने लगा कि इतना बड़ा धोखा उसके साथ कैसे हो गया।
सभी लोगों के चेहरे पर गुस्से झलक रही थी क्योंकि उन सभी के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ। आर्यन तो हैरान था, वो सोचने लगा, यह क्या हो गया। उसे इस बात की जरा भी भनक नहीं थी कि ऐसा भी कुछ हो जाएगा। लेकिन रेहान जो पूर्वी का चेहरा देखकर अपनी टिमटिमाती आंखों से खुशी खुशी उसे बड़े प्यार से देख रहा था। कुछ देर तक उसके चेहरे को देखने के बाद रेहान पूर्वी को कसकर गले लगा लिया और बड़े प्यार से कहने लगा, मेरी मम्मा कितनी प्यारी लग रही है, मेरे डैडी बहुत अच्छे हैं जो उन्होंने उसी से शादी की जो मम्मा मुझे पसंद थी। अब से मैं आपको हमेशा मम्मा कहूँगा और मैं आपका छोटा सा नन्हा सा बेटा, अब मैं हमेशा आपके साथ सोऊंगा। रेहान की बात सुनकर वहां मौजूद लोगों को समझ नहीं आया आखिर हो क्या रहा है, क्योंकि उन लोगों ने कल देखा था कि रेहान भूमि को देखकर खुश हो रहा है और आज पूर्वी को देखकर मम्मा कह रहा है। कल रेहान कश्यप परिवार में जब गया था तब वो भूमि को देखकर मम्मा कहा था और आज पूर्वी को देखकर वो खुश हो रहा है। ये बात वहाँ किसी को समझ नहीं आ रही थी, लेकिन एक आर्यन ही था जो सब माजरा समझ रहा था। उसे सारी बातें याद आने लगी जो जो कल हुआ था, किस तरह से भूमि और पूर्वी एक साथ थी और रेहान पूर्वी को मम्मा कह रहा था, लेकिन सभी को लग रहा था कि रेहान भूमि को मम्मा कह रहा है। तन्मय जो काफी समय से गुस्से में बैठा हुआ था वह एक नज़र अपने बेटे को देखा, फिर आर्यन को देखते हुए कहा, रेहान को उसके कमरे में लेकर जाओ अभी के अभी। तन्मय की बात सुनकर आर्यन जल्दी से पूर्वी के गोद से रेहान को ले लिया, क्योंकि वह जानता था तन्मय इस वक्त काफी गुस्से में है। अगर रेहान वहां रहा तो तन्मय कहीं अपना गुस्सा उस पर भी ना निकाल दें और अपना ये डेविल अपने बेटे के सामने ना लेकर आ जाए, इसीलिए उसने जल्दी से रेहान को अपने साथ लेकर चले गया। हालांकि रेहान को जाने का मन बिल्कुल भी नहीं था, पर वह ये सोच कर गया कि शायद उसकी मम्मा कमरे में ही मिलने के लिए आएगी। पूर्वी का दिल जोरों से धड़क रहा था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कहे क्या इन लोगों को, क्योंकि वहां मौजूद सारे लोग उसे गुस्से में देख रहे थे। तन्मय के दादा देव आहूजा और तन्मय के पापा नवीन आहूजा ये देखकर हैरान थे कि उसने जिस लड़की की तस्वीर देखी वह लड़की इस लड़की से अलग है। उन्हें समझ नहीं आया कि आखिर हो क्या रहा है। पहले तो उन्हें इन शादी से कोई मतलब नहीं था, लेकिन जब उन दोनों को पता चला तन्मय शादी करने के लिए तैयार है तो वह दोनों अपने बेटे पोते की शादी में आए, पर उन्हें तो यहाँ आकर कुछ और ही देखने को मिल रहा है।
तन्मय गुस्से में पूर्वी का बाजू पकड़कर उसे सोफे से उठाया और अपने तरफ करते हुए कहा, तुम यहाँ क्या कर रही हो? जहाँ तक मुझे याद है मेरी शादी तो तुम्हारी बहन भूमि से हो रही थी, वह कहाँ है? क्या तुम्हारा पूरा परिवार हम आहूजा फैमिली को धोखा दिया है? तुम्हें पता भी है तुम्हारे परिवार ने कितनी बड़ी गलती की है? कहाँ है भूमि? तुम उसकी जगह पर कैसे बैठ गई? तन्मय की बात अभी खत्म नहीं हुई कि तुलसी आहूजा भी गुस्से में पूर्वी के पास आई और उसका बाजू पकड़कर गुस्से में कहने लगी, जवाब दो, अब चुप क्यों हो? शादी टाइम तो भूमि अच्छे से थी वहां पर, फिर हमने तुम्हें बुलाने को कहा था, उसके बाद तुम वापस नहीं आई, तुम्हारी माँ और बड़ी माँ तुम्हें लेकर नीचे आए, यानी कि पूरा कश्यप परिवार यह जानता था कि घूंघट के पीछे तुम हो। कश्यप परिवार ने हमें धोखा देने की सोची भी कैसे? तुम्हें पता भी है हम आहूजा वाले क्या कर सकते हैं। तुलसी आहूजा की बात सुनकर पूर्वी काफी डर गई थी, जिस वजह से उसके मुंह से बोली तक नहीं निकल रही थी। जब काजल आहूजा ने ये देखा तो वह पूर्वी के पास आई, बड़े आराम से बोली, देखो पूर्व, हम तुमसे अभी आराम से पूछ रहे हैं, सच सच बता दो भूमि की जगह पर क्या कर रही हो, वरना तुम तन्मय को नहीं जानती हो, वह तुम्हें परिवार को खत्म करने में एक मिनट भी नहीं सोचेगा। काजल आहूजा की बात सुनकर पूर्वी अपने आंखों में भरे आंसू को साफ करते हुए उन्हें देखते हुए कहती, आंटी वह मैं भूमि। उसने इतना ही कहा था कि तभी तुलसी आहूजा का फोन बजा। तुलसी आहूजा की नज़र अपने फोन पर आ रहे कॉल पर गई। जब उन्होंने देखा कि दिनेश कश्यप उन्हें कॉल कर रहे हैं तो वह फोन उठाकर स्पीकर पर रखी। इससे पहले कि दिनेश कश्यप उधर से कुछ कहते, उनके बातों के शुरू होने से पहले ही तुलसी आहूजा गुस्से में कहने लगी, मिस्टर दिनेश कश्यप, आपने कॉल किया ये देखकर हमें बिल्कुल भी हैरानी नहीं हुई, क्योंकि हमें पता था आपका कॉल जरूर आएगा। आपने हमारे साथ इतना बड़ा गेम खेला, यह आप खेलने से पहले सोचे भी नहीं। आपको पता भी है ना कि हम आपके परिवार के साथ क्या कर सकते हैं। आपने इतना बड़ा धोखा देने का सोचा भी कैसे? हमने आपके पास आकर भूमि हाथ मांगा था, लेकिन यहाँ पर तन्मय की शादी पूर्वी के साथ हुई है। इन सब के पीछे का मांजरा क्या है? आप हमें अब सीधे सीधे बताइए, वरना आपकी बेटी को हम धक्के मारकर घर से निकाल देंगे। जब दिनेश कश्यप ने तुलसी आहूजा के गुस्से को देखा तो वह उनसे माफी मांगते हुए कहा, हमें पता है हमने आपको धोखा दिया है, लेकिन हमारी यह मजबूरी थी। जिस समय आप पूर्वी को भेजे थे भूमि को लाने के लिए, उस समय भूमि वहां से भाग चुकी थी। जब हमें पता चला वह में भाग गई है तो हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा था। अगर हम आपसे आकर कहते कि भूमि भाग गई तो वहां आए हुए मीडिया वाले के सामने हम दोनों परिवार वालों की काफ़ी बदनामी होती। मुझे पता है आपकी उतने बदनामी नहीं होती जितनी हमारी होती, लेकिन हमारे बातों का यकीन कीजिए, हम आपको धोखा बिल्कुल भी नहीं देना चाहते थे और इस सब में पूर्वी की भी कोई गलती नहीं है, वह तो यह शादी करना भी नहीं चाहती थी। हमने उसे कहा था यह शादी करने के लिए, वह बेचारी तो हमारी मजबूरी देखकर ही यह शादी के लिए हाँ की थी। दिनेश कश्यप की बात सुनकर तुलसी आहूजा के पति देव आहूजा उनके हाथों से फोन लेते और गुस्से में कहते हैं, मिस्टर दिनेश कश्यप, क्या आप भूल चुके थे हम आहूजा फैमिली क्या है? आप एक बार हमें से किसी को ये बता देते तो हम उस समय कुछ करने का सोचते, लेकिन आपने सिर्फ अपना दिमाग लगाया। आपको पता भी है हमें धोखा देने वाले आदमी बिल्कुल भी नहीं पसंद। हमने आपके पास आकर पूर्वी का हाथ नहीं मांगा था तो हम पूर्वी को इस घर का बहू भी नहीं बनाएंगे। आपकी बेटी को हम आपके घर ही भेज रहे हैं, जो करना है आप वह कीजिएगा। आहूजा फैमिली आपको बताएगी कि धोखा देना क्या होता है। ये कहकर देव आहूजा ने गुस्से में फोन कट कर दिया। जब पूर्वी देव आहूजा की बात सुनी तो वह घबरा गई। घबराते हुए वह देव आहूजा के पास आई और रोते हुए कहने लगी, देखिए सर, हम मानते हैं हमसे बहुत बड़ी गलती हुई है, लेकिन आप प्लीज़ मेरे परिवार को इसकी सज़ा मत दीजिए। आपको जो भी सज़ा देना है आप मुझे दे दीजिए, इनमें उनके कोई गलती नहीं है। शादी से भागी भूमि थी और शादी के लिए हाँ मैं की थी, उन सबको प्लीज़ कुछ मत कीजिए। आप चाहते हैं मैं यहाँ नहीं रहूँ तो मैं नहीं रहूँगी, पर प्लीज़ मेरे परिवार को कुछ मत कीजिएगा। मैं किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगी, मैं यहाँ से चली जाऊंगी। जब तुलसी आहूजा पूर्वी की बात सुनी तो वह गुस्से में पूर्वी को देखते हुए कहने लगी, हम तुम्हें रहने भी नहीं देंगे, चुपचाप तुम यहाँ से निकल जाओ, लेकिन याद रहे हम तुम्हारे परिवार को छोड़ेंगे भी नहीं। उसने हमारे साथ बहुत गंदा धोखा किया है, उसकी सजा तो हम उन्हें देकर रहेंगे। अपना ये शक्ल लेकर यहाँ से चली जाओ, वरना मजबूरन हमें तुम्हें धक्के मारकर यहाँ से निकालना होगा। ये तो तुम बिल्कुल भी मत सोचना कि शादी हो जाने के बाद तुम इस आहूजा फैमिली की बहू बनोगी और तन्मय की पत्नी। शादी हुई है तो तलाक भी होगी, हम तुम दोनों का तलाक भी जल्दी करवा देंगे। Audio by Sakil J X zero seven. Tulsi Ahuja ने इतना ही कहा था कि तभी आर्यन सीढ़ी से नीचे उतरते हुए।
वहाँ सभी के पास आया और कहने लगा, मुझे लगता है हमें इस लड़की को अभी घर से नहीं निकालना चाहिए क्योंकि मीडिया वाले अभी हमारे घर के आसपास ही घूम रहे हैं। अगर ऐसे में ये लड़की हमारे घर से बाहर जाएगी तो मीडिया वालों ये न्यूज़ पूरी तरह से फैला देंगे। ऊपर से मिस पूर्वी शादी के जोड़े में इतनी रात को अकेली बाहर जाएगी तो उनके लिए भी खतरा रहेगा। मेरी बात को मानिए, फिलहाल के लिए आप मिस पूर्वी को ही मीडिया वालों के सामने इस बहू को स्वीकार कीजिए, वरना तन्मय की एक्स वाइफ विहान का कस्टडी लेने के लिए कोर्ट में अप्लाई करने के लिए समय भी नहीं लगाएगी। आर्यन की बात सुनकर तन्मय को आर्यन की सही लगी। अगर मीडिया वालों को ये बात पता चल जाएगी तो उसके एक्स वाइफ को भी यह न्यूज़ पता चलेगी और वह रेहान का कस्टडी लेने के लिए किसी भी हद तक चली जाएगी। वह ऐसा नहीं होने दे सकता था, लेकिन वह पूर्वी को इस घर में भी रहने नहीं दे सकता। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वह करे तो करे क्या। देव आहूजा एक नज़र पूर्वी को देखते पूर्वी को देखकर उन्हें इतना गुस्सा नहीं आया जितना कि तुलसी आहूजा को आया। हालाँकि तुलसी आहूजा को पूर्वी शुरू से ही नहीं पसंद थी। आर्यन की बात सुनने के बाद देव आहूजा ने कुछ सोचकर सभी से कहते, आर्यन सही कह रहा है, हम इस लड़की को घर से बाहर निकाल भी नहीं सकते हैं, मीडिया वाले कोई कसर नहीं छोड़ेंगे ये न्यूज़ बनाने में, और वैसे भी तन्मय की एक्स वाइफ अपने किसी ना किसी आदमी को हमारे घर के बाहर जरूर रखी होगी ताकि उसे इस घर की सारी न्यूज़ मिल सके। हम एक काम करते हैं, कुछ दिन के लिए इस लड़की को इसी घर में रहने देते हैं, फिर हम इन दोनों का तलाक करवा देंगे और मीडिया वालों से हम कह देंगे कि इन दोनों की बनती नहीं थी, बस एक बार रेहान की कस्टडी पूरी तरह से तन्मय को मिल जाए। देव आहूजा की बात सुनकर वहां मौजूद सभी लोगों को सही लगी, लेकिन तन्मय के दिमाग में कुछ और ही चला था। वो गुस्से में बिना कुछ कहे वहां से अपने कमरे में चले गया। काजल आहूजा तन्मय को गुस्से में जाते हुए देखी तो वो तुलसी आहूजा से कहने लगी, माँ मुझे आपसे जरूरी बात करनी है, मेरे साथ गार्डन में चलिए। काजल आहूजा की बात सुनकर तुलसी आहूजा उसके साथ गार्डन की तरफ चली गई। बाकी वहां मौजूद सभी लोग अपने अपने कमरे में चले गए। अब बचे थे सिर्फ वहां पर आर्यन और पूर्वी। पूर्वी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि वह सर उठाकर आर्यन को देखे। कल जिस आर्यन से वह इतना खुलकर बात कर रही थी, आज उससे नजरें में मिलाने में भी उसे शर्म आ रही थी। आर्यन ने जब पूर्वी के मासूम चेहरे को देखा तो वह उसके पास आया और बड़े आराम से कहा, पूर्वी भाभी मुझे नहीं पता ऐसी क्या वजह रही होगी कि आपने तन्मय से शादी कर ली, क्योंकि जहाँ तक मैं जानता हूँ आप तन्मय को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। मैं आपसे नहीं पूछूँगा कि आपकी क्या वजह रही, लेकिन मैं आपसे बस यही कहूँगा कि जब आपने तन्मय से शादी कर ही ली है तो प्लीज़ उसका साथ कभी मत छोड़िएगा। उसकी पहली पत्नी उससे पहले भी धोखा देकर जा चुकी है, वो उसमें ही खुद को शैतान बना लिया है, सिर्फ अपने बेटे के सामने ही वह अच्छे से रहता है, उसे धोखा देने वाले लोग बिल्कुल भी नहीं पसंद। मैं आपसे बस यही विनती करूँगा कि आप प्लीज़ कभी भी तन्मय को धोखा मत दीजिएगा। आर्यन की बात सुनकर पूर्वी अपना सर उठाए और आर्यन को देखने लगी। वह आर्यन को देखते हुए भरे गले से कहती, मैं यह शादी तोड़ने के लिए नहीं की हूँ, मैं यह शादी आगे बढ़ाने के लिए की हूँ। अगर तन्मय जी मुझे इस घर में नहीं रखना चाहते तो मैं इस घर से भी चली जाऊँगी। मैं पूरे परिवार की कंडीशन समझ सकती हूँ। मैं आपसे वादा करती हूँ कि इस घर में रहकर मैं इस घर का कोई भी चीज़ नहीं लूँगी। मैं रेहान के लिए एक अच्छी माँ बनकर दिखाऊँगी। पूर्वी की बात सुनकर आर्यन के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उससे कहीं ना कहीं लगता था कि पूर्वी एक अच्छी लड़की है। उसे भूमि से भी ज्यादा पूर्वी पसंद आई थी। उसने मुस्कुराते हुए पूर्वी से कहा, आप फिक्र मत कीजिए, भले ही इस घर में कोई आपके साथ हो या ना हो, मैं हमेशा आपके साथ रहूंगा। जिस तरह से आप मुझसे वादा की है कि आप तन्मय को धोखा नहीं देगी, उसी तरह मैं आपसे वादा करता हूँ कि इस घर में आपको आपकी जगह दिलाकर रहूंगा, इस परिवार के सामने आपको अच्छा बनाकर रहूंगा। वैसे अभी बहुत रात हो गई है, आप कमरे में जाकर चेंज कर लीजिए, ऊपर जाकर दाएं और एक कमरा होगा, उस कमरे में चले जाएगा। ये कहकर आर्यन वहां से चले गया। इधर गार्डन में काजल आहूजा तुलसी आहूजा के साथ वहां आई। वहां पर देव आहूजा भी आ गए थे। उन्हें भी अपनी पत्नी से जरूरी बात करनी थी और वह जानते थे उसकी बहू काजल आहूजा उसकी पत्नी से क्या बात करने वाली है। तुलसी आहूजा के चेहरे पर अभी भी गुस्सा बहुत था। उनका गुस्सा अभी भी पूरी तरह से शांत नहीं हुआ था, क्योंकि एक तो पहले ही गलती की वजह से तन्मय की पहली पत्नी इतनी गंदी निकली और आज फिर उनकी दूसरी गलती की वजह से ऐसा हो गया। बड़ी मुश्किल से तन्मय शादी के लिए माना था, ये सोचकर उन्हें पूर्वी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। उनका मन कर रहा था कि वह अभी के अभी पूर्वी को धक्के मारकर इस घर से निकाल दे, पर वह ऐसा नहीं कर सकती थी क्योंकि उनके पति की सबसे ज़्यादा इस घर में चलती है और उससे भी ज़्यादा इस घर में तन्मय की चलती है। काजल आहूजा जब देखी थी उसकी सास अभी भी गुस्से में है तो वो उन्हें समझाते हुए कहने लगी, माँ अब जो हो गया सो हो गया, आखिर पूर्वी भी तो उसी घर की बेटी है, दोनों बहन को एक ही संस्कार मिले हैं, पूर्वी भी तो भूमि की बहन ही है।
हाँ मैं मानती हूँ कश्यप परिवार ने हमें धोखा दिया, पर इसका मतलब यह नहीं कि उसकी सजा हम पूर्वी को दें। आपको पता है जब हम लड़की देखने के लिए घर गए थे तो मुझे भूमि से भी पहले पूर्वी पसंद आई थी, पर वहाँ आपकी वजह से मैं कुछ बोल नहीं पाई। अगर आपको पूर्वी को जल्दी नहीं अपनाना है तो ठीक है, मैं आपको फोर्स नहीं करूँगी, लेकिन मैं उसे इस घर की बहू का दर्जा दूँगी। अब वह तन्मय की पत्नी बन चुकी है, उसने फेरे लिए है, तन्मय के साथ शादी कोई खेल नहीं होती है। माँ, ये तुम क्या बात कर रही हो, तुम्हें पता भी है उस लड़की ने हमें कितना बड़ा धोखा दिया है, तुम उस लड़की की तरफदारी कर रही हो। मुझे वह लड़की बिल्कुल भी नहीं पसंद। हमने क्या सोचा था उस लड़की की शादी हम आर्यन से करवा देंगे, पर उस लड़की ने हमारे साथ इतना बड़ा धोखा दिया। तुम्हें अगर उस लड़की को अपनाना है तो तो अपनाओ, मैं उस लड़की को नहीं अपनाऊँगी। मैं जब भी उसी की शक्ल देखूँगी तो मुझे गुस्सा आएगा। तुलसी आहूजा की बात सुनकर काजल आहूजा मुस्कुराते हुए कहती, सच सच बताइए, क्या पूर्वी को देखकर आपको सुरेखा आंटी याद आ गई जिस वजह से आप पूर्वी को अपनाना नहीं चाहती हैं? काजल आहूजा की बात सुनकर तुलसी आहूजा चुप होकर उसे देखती रही। उसके बगल में खड़े देव आहूजा काजल आहूजा की बात सुनकर कहते हैं, बहू तुम कह तो सही रही हो, जब मैं पूर्वी को पहली बार देखा तो मुझे भी सुरेखा ही याद आई। मुझे विश्वास नहीं हुआ कि वह लड़की सुरेखा नहीं कोई और है। एक पल के लिए लगा मेरे सामने सुरेखा खड़ी है। मुझे पता था तुम यहाँ पर यही बात करने के लिए आई हो। मुझे लगता है तुम जो कह रही हो सही है। हम इतनी जल्दी तो नहीं पर धीरे धीरे करके उस लड़की को अपनाने की कोशिश करेंगे। वैसे तो उसके परिवार ने हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा किया है, उसकी सजा भी हम उसे जरूर देंगे, पर फिलहाल के लिए हमें उस लड़की को इसी घर में रखना होगा। देव आहूजा की बात सुन के तुलसी आहूजा उन्हें देखते हुए कहती, मुझे पता है आप दोनों उस लड़की को क्यों अपनाना चाहते हैं, लेकिन आप लोग मेरी बात को कान खोलकर सुन लीजिए। मैं उस लड़की को नहीं अपनाऊँगी। वह लड़की कुछ भी करे मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। वह इस घर में रहेगी तो उसे कह दीजिएगा मेरे सामने ना आए। अगर वह मेरे सामने आई थी तो मेरा गुस्सा उस पर सारा निकल जाएगा। ये कहकर तुलसी आहूजा वहां से चली गई, क्योंकि उन्हें वहां रुककर और बकवास बातें नहीं करनी थी। तुलसी आहूजा को वहां से जाते हुए देख देव आहूजा गहरी सांस लेकर काजल आहूजा से कहते, उसे समय लगेगा पूर्वी को अपनाने में, हमें उसे फोर्स नहीं करना चाहिए। तन्मय का फैसला देखते हैं वह क्या चाहता है।
देव आहूजा की बात सुनकर काजल आहूजा हाँ में सर हिलाते हुए कहती, अब तो कल ही पता चलेगा तन्मय का फैसला किया है, अगर वह पूर्वी को यहाँ रखना चाहता है तो हम उसके फैसले में खुश है, अगर वह चाहता है पूर्वी यहाँ से चली जाए तो हम उसके फैसले से सहमत रहेंगे। काजल आहूजा की बात सुनकर देव आहूजा ने हाँ में सर हिलाया और फिर वहाँ से चले गए। इधर पूर्वी आर्यन के बताए हुए रास्ते से उस कमरे के पास आई। जब वो कमरे के पास आई तो उसे बहुत घबराहट होने लगा। वह धीरे कदम से कमरे के अंदर आई। जैसे हूँ वह कमरे के अंदर आई तभी एक हाथ उसे कमरे के अंदर खींच लिया। इससे पहले कि पूर्वी चिल्लाती, उससे पहले ही उस शख्स ने पूर्वी को दीवार से सटाकर उसके मुंह पर हाथ रख दिया। पूर्वी डर की वजह से अपनी आंखें बंद की हुई थी। जब उसे लगा कि कोई उसके चेहरे के बहुत करीब है तो वह अपनी आंखें धीरे से खोली। जैसे ही वह अपनी आंखें पूरी तरह से खोली, उसकी नज़र अपने सामने खड़े तन्मय पड़ गई। तन्मय को देखते ही पूर्वी को और घबराहट होने लगा, जिस वजह से उसके चेहरे पर पसीने की बूंदें आने लगी। पूर्वी को डरते हुए देखकर तन्मय के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आ गई। वह अपनी गुस्से भरी आंखों से पूर्वी की आंखों में देखते हुए कहा, मुझे नहीं पता था तुम इतना बड़ा घटिया गेम खेलोगी मेरे साथ। पहले तो मैं सोचता था कि तुम मेरे बेटे को किडनैप करने का मौका ढूंढ रही हो। जब मैंने तुम्हारे सारे प्लान को फ्लॉप कर दिए तो तुम मुझसे शादी कर ली ताकि यहाँ रहकर मेरे बेटे को बहला फुसलाकर उस औरत के पास लेकर जा स्लो। यही करने के लिए तुमने मुझसे शादी की थी ना? लेकिन मेरी बात कान खोलकर सुन लो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। मैं तुम्हें यहाँ पर नर्क की शेयर कराऊंगा। मुझसे शादी कर कर तुम्हें ऐसा पछतावा होगा कि जिंदगी में कभी भी तुम ऐसा कभी भी नहीं सोचोगी। तुम्हें क्या लगता है मैं नीचे चुप था, इसका मतलब मुझे कोई मतलब नहीं हुआ तुमसे। मैं नीचे इसलिए चुप था क्योंकि मैं अपने गुस्से को कंट्रोल रहा था। तुम्हें यहाँ रहकर ऐसे तड़पाऊंगा कि तुम जिंदगी भर भी नहीं सोच पाओगी मुझसे शादी करने का अंजाम क्या होता है, ये तुम्हें तन्मय आहूजा बताएगा। ये कहकर तन्मय गुस्से में पूर्वी को धक्का देकर उससे दूर हुआ। धक्का देने की वजह से पूर्वी सर दीवार से टकरा गया, इस वजह से उसके मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। लेकिन तन्मय को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा, उसे तो बस पूर्वी का शक्ल देखकर ही गुस्सा आ रहा था। उसने पूर्वी से अपना मुंह फेर कर दूसरी ओर देखने लगा। इधर पूर्वी अपने हाथों को देख रही थी, जिस हाथों को तन्मय ने गुस्से से पकड़ा था वहां पर निशान बन गए थे। ये देखकर पूर्वी को बहुत बुरा लग रहा था। इससे पहले कि वो कुछ कहती तभी उस कमरे में रेहान भागते हुए आया और मम्मा मम्मा चिल्लाने लगा।
रेहान की आवाज़ सुनकर तन्मय वापस से अपने नॉर्मल लुक में आ गया। वहीं पूर्वी भी जल्दी से अपने आंसुओं को पोंछकर अपने कपड़े ठीक कर ली ताकि रेहान उसे रोते हुए देख ना ले। रेहान ने अपनी मॉम डैड को देखा तो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वह मुस्कुराते हुए अपने डैड के पास आया और कहने लगा, डैडी आज मैं मम्मा के साथ सोऊँगा और आपके साथ भी, आपको पता है ना मैं इस दिन का कितना इंतजार किया। रेहान की बात सुन के तन्मय चुप होकर उसके चेहरे को देख रहा था। उसके चेहरे से लग रहा था कि रेहान की बातों को सुनने के बाद उसका मूड खराब हो गया। एक तो पहले से ही पूर्वी को देखकर उसका गुस्सा भी शांत नहीं हुआ। रेहान की बातें सुनने के बाद उसका गुस्सा और बढ़ गया। वह मर जाएगा पर पूर्वी के साथ एक बेड शेयर नहीं करेगा। पूर्वी तन्मय के गुस्से को अच्छे से समझ चुकी थी। वह जानती थी रेहान की बात सुनने के बाद तन्मय का गुस्सा क्यों बढ़ गया है। इससे पहले तन्मय अपना गुस्सा गलती से यहाँ निकाल दे, वह तन्मय के हाथ से रेहान को अपनी गोद में ले ली और मुस्कुराते हुए रेहान से कहने लगी, नहीं बेबी, अभी आपकी मम्मा यहाँ आई हुई है ना, तो आपकी मम्मा आपके पापा के साथ नहीं सो सकती है। मैं आपको अच्छी सी कहानी सुनाऊंगी और अपनी गोद में सुलाऊँगी, आपको कहानी सुनना पसंद है ना? रेहान ने जब पूर्वी की बात सुनी तो उसने खुश होकर जल्दी से हाँ में सर हिलाया। ये देखकर पूर्वी से चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वह रेहान को अच्छे से अपनी गोद में ली और उसी कमरे में एक सोफे पर जाकर बैठ गई। तन्मय अच्छे से ये सब देख रहा था। उसका तो मन किया कि रेहान को पूर्वी की हाथ से ले ले, पर वह ऐसा करके रेहान को डराना नहीं चाहता, ना उसे रुलाना चाहता है। वह अपने बेटे की आंखों में एक आंसू की बूंद भी नहीं देखना सकता। पूर्वी रेहान को अपनी गोद में बिठाकर उसे एक सुंदर परी की कहानी सुनाने लगी। जब वो कहानी शुरू हुई तो रेहान उसकी कहानी को बड़े ध्यान से सुन रहा था। पूर्वी कहानी कहती जा रही थी और रेहान सुनते जा रहा था। धीरे धीरे रेहान की पलकें झपकने लगी और वह पूर्वी की गोद में ही सो गया। तन्मय तब तक वहीं खड़े रहा जब तक उसने देखा नहीं कि रेहान सो गया है। जैसे ही उसकी नज़र रेहान पर गई तो वह पूर्वी के पास आया और बड़े आराम से रेहान को अपनी गोद में ले लिया और बिना पूर्वी को देखे कहने लगा, मेरे बेटे की वजह से आज तुम इस कमरे में हो, लेकिन याद रहे तुम मेरे कमरे में होने के बावजूद भी मेरे बेड पर नहीं आओगी। मेरे बेटे के जागने से पहले तुम उठ जाओगी, इसीलिए चुपचाप जाकर बालकनी में सो। ये कहकर तन्मय रेहान को बेड के पास लेकर चले गया।
जब पूर्वी तन्मय की बात सुनी तो वह चुपचाप उसे देखती रह गई। दो मिनट तक ऐसे ही बैठे रहने के बाद वह वहाँ से उठी और लहंगे पहने हुए हैं बालकनी में चली गई, क्योंकि वह जानती थी यहाँ रहेगी तो तन्मय फालतू में उससे कुछ ना कुछ कहेगा और उसकी अभी इतनी हिम्मत नहीं है कि इस तरह की कड़वी बातें सुने। उसे ये भी पता है कल का सवेरा उसके लिए रोज की तरह नहीं रहेगा। वह बालकनी में आई तो उसकी नज़र चारों तरफ गई। वह बालकनी दिखने में काफ़ी बड़ा था पर वहाँ पर सिर्फ एक छोटा सा डाइनिंग टेबल था और दो कुर्सी, बाकी पूरी फर्श खाली, जिस वजह से उसे समझ नहीं आया कि वह सोए कहाँ। वह अंदर जाकर तन्मय से कुछ कह भी नहीं सकती थी, इसीलिए वह चुपचाप अपने लहंगे को संभालते हुए उस एक कुर्सी के पास गई और उस पर बैठ गई। रात काफ़ी हो गई थी जिस वजह से उसे नींद भी बहुत आ रही थी। वह कुर्सी पर बैठे बैठे ही अपनी आंखें बंद की और सोने की कोशिश करने लगी। बालकनी से ठंडी हवाएं उसको जकोर रही थी, जिस वजह से वह अपने दुपट्टे से खुद को पूरी तरह से कवर कर ली ताकि उसे ठंड ना लगे, लेकिन दुपट्टा से भी वह अपने शरीर को ठीक से कवर नहीं कर पाई। वह बस अपनी आंखें बंद करके पृथ्वी की यादों में खो गई। उसकी आंखों से अभी अभी आंसू बह रहे थे। वह अभी भी यही सोच रही थी कि आखिर में वह क्या जवाब दे पृथ्वी को, उसे कल पृथ्वी से मिलकर सारा सच बताना है। ये सोचते सोचते वह वहीं पर सो गई। अगले दिन सुबह का समय। प्राची की जब आंखें खुली तो उसकी नज़र बाहर खुले आसमानों पर गई। बालकनी में सोने की वजह से रात में ही उसे ठंड लग गई थी, जिस वजह से उसका शरीर थोड़ा बुखार में तप रहा था, लेकिन वो उसे इग्नोर करके अपने घड़ी में समय को देखी। समय देखते ही वह जल्दी कुर्सी से उठ खड़ी हुई, क्योंकि तन्मय ने कल उसे कहा था कि रेहान के उठने से पहले ही वो उठ जाए। वह जल्दी से कमरे के अंदर गई। जैसे ही वह कमरे के अंदर आई उसकी नज़र सबसे पहले अपने सामने खड़े तन्मय पड़ गई। तन्मय मीरा के सामने खड़े होकर तैयार हो रहा था। ये देखकर पूर्वी समझ गई तन्मय ऑफिस जाने के लिए तैयार हो रहा है। उसके बाद उसके नज़र बेड पर सो रहे रेहान पर गई। रेहान को सोते हुए देखकर पूर्वी तन्मय से कहती, स्कूल का समय कितने बजे है? तन्मय जो मीरा के सामने खड़े होकर तैयार हो रहा था उसे पहले ही आभास हो गया था कि पूर्वी उसके बगल में खड़ी है, लेकिन फिर भी उसने उसे कुछ ना कहकर चुपचाप अपनी कोट पहना। लेकिन जब उसने पूर्वी की बात सुनी तो वह बिना उसे देखे एक शब्द में कहा, तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है। तन्मय की बात सुनकर पूर्वी समझ चुकी थी कि उसे ऐसा ही कुछ जवाब मिलेगा, लेकिन उसका रेहान के बारे में स्कूल का टाइम जानना जरूरी था, क्योंकि अब वह रेहान की मां है। इस हक से तो उसे अब रेहान के बारे में सब कुछ जानना जरूरी है। वह बेड के पास आकर रेहान को देखते हुए तन्मय से कहती, मेरा जानना जरूरी है, मैं रेहान की मां हूँ, मुझे उसका पूरा ध्यान रखना है, इसीलिए आपको मुझे ये बताना ही होगा रेहान के बारे में।
पूर्वी की बात सुनकर तन्मय को गुस्सा आने लगा क्योंकि पूर्वी रेहान की खुद को माँ बता रही थी, जिस शब्द से ही तन्मय का गुस्सा सातवें आसमान तक पहुँच जाता। हालाँकि वह शादी इसीलिए करने वाला था क्योंकि उसको रेहान को एक माँ देनी थी, लेकिन पूर्वी नहीं। उसे हमेशा लगता था पूर्वी एक गलत लड़की है और उसके बेटे को उससे दूर करेगी। उसने पूर्वी को गुस्से में देखा और कहा, तुम्हें क्या लगता है तुम मुझसे मेरे बेटे के बारे में पूरी जानकारी लेकर उसे अपने काबू में करना चाहोगी? मैं ऐसा कभी होने नहीं दूँगा। रेहान का ख्याल रखने के लिए मैं हूँ, तुम्हें उसकी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। तुम बस इस घर में इसीलिए हो क्योंकि मेरे बेटे को पसंद हो। तन्मय की बात सुनकर पूर्वी को अब गुस्सा आने लगा। इतना कड़वी बातें तन्मय से नहीं सुन सकती थी वह। भला रेहान को अपने काबू में क्यों करना चाहिए? वह तो यह शादी भी करना नहीं चाहती थी, उसकी तो मजबूरी बन चुकी थी यह शादी करना, वरना वह तन्मय से बिल्कुल भी शादी करने का सोचती भी नहीं। इससे पहले कि वह तन्मय से कुछ कह पाती तभी रेहान अपने छोटे हाथों से अंगड़ाइयाँ लेते हुए कहता, गुड मॉर्निंग मम्मा डैडी। रेहान की आवाज़ सुनकर उन दोनों की नज़र अब रेहान पर चली गई। रेहान के मासूम चेहरे को देखकर पूर्वी अपना गुस्सा भूल चुकी थी। वो मुस्कुराकर रेहान के देखी और उसे अपनी गोद में उठाकर कहने लगी, गुड मॉर्निंग बेबी, आपको नींद कैसे आई? पूर्वी की बात सुनकर रेहान मुस्कुराते हुए कहता, मुझे बहुत अच्छी नींद आई। आपने जो कल मुझे कहानी सुनाई थी वो बहुत ही अच्छी थी। आप ऐसे ही रोज मुझे कहानी सुनाइएगा। रेहान की बात सुनकर पूर्वी मुस्कुराते हुए कहती, यस बेबी, अगर आपको कहानी इतनी पसंद आई तो आपकी मम्मा अब आपको रोज कहानियाँ सुनाएँगी, वह भी बहुत अच्छी अच्छी। ओके चलिए अब आप मुझे बताइए कि आप स्कूल कितने बजे जाते हैं, फिर मैं आपको तैयार भी कर दूँगी और आपका टिफिन भी बना दूँगी। पूर्वी की बात सुनकर रेहान तन्मय को देखता। तन्मय ने जब रेहान को अपने ओर देखते हुए पाया तो वह हार मानकर पूर्वी से कहा, एक घंटे के अंदर तुम रेहान को तैयार कर दो। ये कहकर वो सोफे पर बैठ गया और लैपटॉप पर कुछ काम करने लगा क्योंकि उसे ऑफिस जाने में समय था। वह रेहान को स्कूल छोड़ने के बाद ही ऑफिस जाया करता। तन्मय की बात सुनकर पूर्वी जेहान को वॉशरूम लेकर चली गई और कुछ ही देर में उसे अच्छे से तैयार कर कर वापस कमरे में ले आए। रेहान को वही बेड पर बिठाकर पूर्वी भी तैयार होकर नीचे किचन में चली गई। हालाँकि उसे अभी घबराहट हो रही थी क्योंकि अब उसे पूरे परिवार का सामना भी करना था।
वो जब नीचे हॉल में आई तो उसकी नज़र तुलसी आहूजा पर गई जो अपने पति देव आहूजा के साथ बैठकर बातें कर रही थी। पूर्वी के अंदर घबराहट थी पर हिम्मत करके वह उन दोनों के पास गई और उनके पैर छूकर उन दोनों की आशीर्वाद ली। अचानक पूर्वी को अपने सामने देखकर एक पल के लिए तुलसी आहूजा सकपका गई। इससे पहले कि वह पूर्वी से कुछ कह पाती, उस बीच में देव आहूजा ने पूर्वी से कहा, हमारे घर की बहू है, पैर नहीं छूती है, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। देव आहूजा की बात सुनकर पूर्वी बस हाँ में सर हिला दी, क्योंकि तुलसी आहूजा के चेहरे पर आए गुस्से को देखकर उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि कुछ बोल सके। वह चुपचाप वहां से किचन में चली गई। जब वह किचन में आई तो उसकी नज़र काजल आहूजा और किरण आहूजा पर गई। किरण आहूजा तन्मय की चाची। जब उन दोनों की नज़र पूर्वी पर गई तो काजल आहूजा पूर्वी को अंदर आने का इशारा करती। काजल आहूजा के इशारे को देखकर पूर्वी हल्का सा मुस्कुराई और किचन के अंदर आई। पूर्वी को देखते हुए काजल आहूजा मुस्कुराते हुए कहती, क्या तुम यहाँ पर रेहान के लिए नाश्ता बनाने आई हो? काजल आहूजा की बात सुनकर पूर्वी कंफ्यूज होकर कहती, हाँ, पर आपको कैसे पता आंटी? पूर्वी की बात सुनकर काजल आहूजा कुछ कह पाती उससे पहले ही किरण आहूजा बड़े अकड़ में पूर्वी से कहती, हमें कैसे पता नहीं होगा तुम्हारी शादी, मेरा मतलब तुम्हारी बहन की शादी इसीलिए तो हो रही थी ताकि रेहान को उसकी माँ मिल सके। अब तुम उसकी जगह शादी करके आ गई तो तुम्हें पता तो होगा नहीं, तुम्हें लगता होगा तो इस घर की बहू बन गई और अब बहू बनकर राज करोगी, पर ऐसा तुम सोचने की हिम्मत भी मत करना, क्योंकि तन्मय तुमसे, मेरा मतलब तुम्हारी बहन से इसलिए शादी कर रहा था क्योंकि उसके बेटे को एक माँ की जरूरत थी, वरना तन्मय तो शादी करने के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं था। ऊपर से तुम तो अपनी बहन की जगह बैठकर उससे शादी की, जायज सी बात है, हमें पता ही होगा तुम किचन में क्यों आई होगी। किरण आहूजा की बात सुनकर पूर्वी की नजरें नीचे हो गई। उसका मन कर रहा था कि अभी यही रोए, पर वह ऐसा नहीं कर सकती थी। उसको काफी बुरा लग रहा था चाची जी की बात सुनकर, पर उन्हें कुछ कह भी नहीं सकती थी। जब काजल आहूजा ने पूर्वी के उदास चेहरे को देखी तो वह किरण आहूजा से कहने लगी, किरण मैंने तुमसे कल कहा था ना, जो हो गया सो हो गया, उसके लिए तुम पूर्वी को ब्लेम नहीं कर सकती हो। इसमें बेचारी इसकी भी क्या ही गलती थी, उसने तो अपने परिवार के लिए ही तो वह सब किया। ये कहकर वो पूर्वी को देखी और कहने लगी, पूर्वी तुम चाची की बातों का बुरा मत मानो, अचानक ये सब हो गया है, उसी वजह से ये थोड़ी नाराज है, पर तुम उनकी बातों का बुरा मत मानना। वैसे रेहान का नाश्ता मैं बना चुकी हूँ, तुम बस ये कॉफ़ी तन्मय को जाकर दे दो, ये कॉफ़ी काफ़ी गर्म है, ध्यान रहे यह बात।
काजल आहूजा की बात सुनकर पूर्वी सर को हिलाए और कॉफ़ी के कप को लेकर वहाँ से चली गई। वह जानती थी अगर वह वहाँ और रही तो चाची जी बहुत कुछ कह देगी जो वह सुन नहीं सकती। पूर्वी कॉफ़ी का कप लेकर ऊपर की ओर जा रही थी कि तभी उसके सामने आर्यन आ गया। आर्यन ने जब पूर्वी को देखा तो उसे गुड मॉर्निंग विश किया। पूर्वी भी उसे रिप्लाई देते हुए गुड मॉर्निंग विश की। आर्यन की नज़र पूर्वी के हाथों में रखे कॉफ़ी पड़ गई। वह ये देखकर समझ गया पूर्वी तन्मय के लिए कॉफ़ी लेकर जा रही है, पर उसे डर था कहीं ये कॉफ़ी तन्मय फर्क ना दे, क्योंकि इस समय वह तन्मय की कंडीशन को बहुत अच्छे से जानता है। उसने पूर्वी को देखते हुए कहा, ये कॉफ़ी क्या आप तन्मय के लिए लेकर जा रही हो? आर्यन की बात सुनकर पूर्वी हाँ में सर को हिलाए और कहीं आंटी ने कहा है कि यह कॉफ़ी मैं तन्मय जी को दे दूं, मैं कॉफ़ी उन्हें देने जा रही हूँ क्योंकि अभी कॉफ़ी काफ़ी गर्म है, अगर थोड़ी भी ठंडी हुई तो वह बेमतलब का मुझ पर यह ब्लेम लगाएंगे। ये कहकर पूर्वी बिना आर्यन की बात सुने अपने कमरे की तरफ चली गई। पूर्वी को जाते हुए देखकर आर्यन ने गहरी सांस ली और खुद से कहा, भाभी आप अभी मौत के कुएं के करीब जा रही हैं, मुझे पता है अभी तन्मय ये कॉफ़ी बिल्कुल भी नहीं पिएगा। पूर्वी धीरे से कमरे में आई, तब उसे सोफे पर तन्मय फोन पर काम करता दिखा। उसे देखने के बाद वो डरते डरते सोफे के नजदीक गई, फिर उसने धीरे से कहा, ये ये आपके लिए कॉफ़ी। तन्मय पूर्वी से ये कहकर गुस्से भरी नजरों से उसे देखा, फिर अपना हाथ पूर्वी से दूर किया। तन्मय के हाथ हटते ही पूर्वी के हाथ में रखा कप फर्श पर गिरकर बिखर गया। तन्मय ने इस चीज को इग्नोर करके कमरे से बाहर निकल गया। पूर्वी अपने जले हुए हाथों को देख रही थी। उसका हाथ पूरी तरह से जल चुका था। वह अपने कांपते हुए हाथों को देखे जा रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा कि उसकी जिंदगी में क्या हो रहा है। उसे बहुत रोने का मन करने लगा। उसके आंखों के आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। बचपन में जब भी उसे कोई चोट लगती थी तो उसके पापा दौड़कर उसके पास आते थे, लेकिन आज उसके पास आने वाला कोई नहीं है। वह आज अकेली पड़ गई। वह अपने जले हुए हाथों को देखी। तभी रेहान दौड़ते हुए पूर्वी के पास आया और उसके पैरों से लिपट गया। रेहान को अपने करीब देखकर पूर्वी जल्दी से अपने आंसुओं को पोंछी, क्योंकि वह नहीं चाहती थी कि रेहान उसे रोते हुए देखें और उसे सवाल करें। वह अपने आंसुओं को पोंछकर रेहान को देखने लगी। रेहान भी अपना सर उठाकर पूर्वी को देख रहा था। पूर्वी अपना जला हुआ हाथ पीछे छुपाते हुए नीचे बैठी और रेहान से कहने लगी, क्या हुआ बेटा, आप यहाँ क्यों आए? देखिए नीचे कप टूटा हुआ है, आपको चोट लगेगी।
पूर्वी की बात सुनकर रेहान मुस्कुराते हुए कहा, चोट तो आपको भी लगेगी ना, फिर आप क्यों है यहाँ? अब आप मुझे स्कूल के लिए तैयार कर दो क्योंकि मैं अब स्कूल जाऊँगा और आप भी मुझे छोड़ने के लिए स्कूल चलोगी। रेहान की बात सुनकर पूर्वी को समझ नहीं आ रहा कि अब वो रेहान को तैयार कैसे करें क्योंकि उसका एक हाथ जल चुका था और वह जले हुए हाथों से अगर रेहान को तैयार करने की कोशिश करेगी तो रेहान उसके हाथों को देख लेगा, फिर उससे सवाल करेगा, लेकिन उसके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं था, इसीलिए उसने अपने एक हाथ से ही रेहान को तैयार करने की कोशिश करने लगी, लेकिन जब उससे एक हाथ से नहीं हो पाया तो वह अपना दूसरा हाथ आगे बढ़ाकर रेहान को तैयार करने लगी। उसी समय तन्मय वापस से कमरे में आया क्योंकि वह अपना फोन कमरे में ही भूल गया था। जब उसने पूर्वी को देखा तो उसे फिर से गुस्सा आने लगा। रेहान जो अभी अपने अपने डैड को कमरे में आते हुए देखा वह पूर्वी को देखते हुए कहने लगा, मम्मा मुझे जल्दी तैयार करो, देखो पापा भी तैयार है। रेहान की बात सुनकर पूर्वी तन्मय की ओर नहीं देखी, उसे डर लग रहा था तन्मय की आंखों में देखना। वह जल्दी जल्दी रेहान को तैयार करने की कोशिश करने लगी, लेकिन उसके हाथ में दर्द होने की वजह से बार बार उसकी आंखें बंद होती जा रही थी। जब रेहान ने ये देखा तो उसकी नज़र पूर्वी की जले हाथों पर चले गई। ये देखकर वह दंग रह गया। उसके चेहरे पर भी परेशानी नजर आने लगी। हालांकि वह छोटा था पर वह चोट घाव दर्द समझ सकता था। वह जानता था उसकी मम्मी को दर्द हो रहा है। उसने जल्दी से अपने पापा की ओर देखते हुए कहा, पापा जल्दी से आप यहाँ आओ और मम्मी के चोट पर क्रीम लगाओ, देखो मम्मी को कितना दर्द हो रहा है। तन्मय की बात सुनकर पूर्वी जल्दी से अपनी आंखें खोली। वह भला तन्मय से क्रीम कैसे लगवा सकती, जिस इंसान ने उसे चोट दिया वह इंसान उसे क्रीम नहीं लगा सकता। वह जानती थी तन्मय ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला। पूर्वी रेहान को देखते हुए कहती, नहीं बेटा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आपको स्कूल छोड़ देने के बाद मैं खुद से क्रीम लगा लूंगी। रेहान ने जब पूर्वी की बात सुनी तो वह नाराज होते हुए कहा, नहीं मम्मा, डैडी कहते हैं जब कोई चोट लगे तो उस पर जल्द ही क्रीम लगा लेना चाहिए, नहीं तो वह चोट बहुत बड़ी हो जाती है, आपको अभी क्रीम लगाना होगा और डैडी आपको क्रीम लगा देंगे। ये कहकर रेहान मासूमियत से तन्मय को देखने लगा। तन्मय चाहता तो नहीं था पूर्वी को क्रीम लगाने का, लेकिन अपने बेटे के उदास चेहरे को देखकर वह पूर्वी के पास आया और उसका वही हाथ कसकर पकड़ लिया जिस हाथ में पूर्वी को चोट लगी थी। उसने पूर्वी का हाथ कसकर पकड़ के सोफे के पास आया।
सोफे पर पूर्वी को बिठाकर तन्मय आंखों में शैतानियत लिए पूर्वी को एक नज़र देखा। जब तन्मय ने पूर्वी का वह हाथ पकड़ा तो पूर्वी दर्द की वजह से अपनी आंखें कसकर बंद कर ली। वह चीखना चाहती थी पर उसके गले से आवाज नहीं निकल रहा था। तन्मय के सामने उसे कुछ कहने में भी डर लग रहा था। वह तन्मय को मना करना चाहती थी पर उसके गुस्से को देखकर वह चुप रहना ही ठीक समझी। रेहान ने जब देखा कि उसके डैडी उसकी मम्मा को क्रीम लगा रहे हैं तो वह चुपचाप वही बेड पर बैठकर उन दोनों को देखने लगा। तन्मय मेडिकल बॉक्स को लेकर आया और पूर्वी की हाथों पर क्रीम लगाने लगा, लेकिन उसका मन तो कर रहा था अभी पूर्वी के चोट पर और चोट दे। जब उसने पूर्वी के चेहरे को देखा तो वह गुस्से में पूर्वी का हाथ दबाते हुए कहा, वाह, दर्द देने वाले से ही मरहम लगवा रही हो, बहुत शातिर और चालाक लड़की हो, लेकिन तुम्हारी इन चालाकियों की कीमत एक एक करके सूद समेत मिलेगी। जस्ट वेट एंड वॉच। वैसे भी मैं किसी को आसान मौत देना उस पर रहम करने के बराबर होता है। पर पूर्वी तन्मय के दिए हुए दर्द को सहते जा रही थी। वो अपने मुंह से एक छू की आवाज नहीं निकाली। वह जानती थी तन्मय गुस्से में जानबूझकर उसे दर्द दे रहा है। उसके आंखों से आंसू भी गिरा, लेकिन वह जल्दी से अपने आंसुओं को पोंछ ली क्योंकि रेहान बेड पर बैठकर उसे ही देख रहा था। जब तन्मय ने पूर्वी के चेहरे पर दर्द देखा तो उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आ गई जो ना दिखने के बराबर थी। वह जल्दी से उसके हाथों पर क्रीम लगाया और धीरे से कहा, अगली बार मेरे बेटे का मेरे सामने यूज मत करना वरना मुझे तुम्हारी जान लेने में समय भी नहीं लगेगा। तुम मुझे जानती नहीं हो मैं कौन हूँ, जिस दिन जान गई ना उस दिन खुद मुझे छोड़कर चली जाओगी या खुद अपनी जान ले लोगी। यह सोच कर कि तुमने की इंसान से शादी कर ली। यह कहकर तन्मय वहां से उठा और अपना फोन लेकर कमरे से बाहर निकल गया। तन्मय की आखिरी बात सुनकर पूर्वी एक पल के लिए घबरा गई। उसे तन्मय की बातों का मतलब बिल्कुल भी समझ नहीं आया। तन्मय ने ऐसा क्यों कहा? वह ज्यादा सोचती उससे पहले ही रेहान ने उसे आवाज दिया। रेहान की आवाज सुनते ही पूर्वी का ध्यान उसके ऊपर गया। वह वहां से उठी और रेहान को अच्छे से तैयार करके उसे नीचे हॉल में लेकर जाने लगी। पूर्वी रेहान को लेकर हॉल में आई तो उसकी नज़र आर्यन पड़ गई जो तन्मय के साथ खड़े होकर उससे बातें करा था। जब आर्यन ने पूर्वी और रेहान को देखा तो वह उन दोनों के पास आया और उन दोनों को अपने साथ चलने का इशारा किया। आर्यन के इशारे को देखकर पूर्व भी उसके साथ चुपचाप रेहान को लेकर जाने लगी।
उसे एक बात बहुत ही अजीब लगती थी, तन्मय और आर्यन बहुत कम ही बोलते हुए दिखा, वह दोनों ज़्यादातर इशारे में ही लोगों से बातें करता, उसे यही बात अभी तक समझ नहीं है ऐसा क्यों। तन्मय भी जब बात करता तो बहुत कम शब्द यूज़ करता और आर्यन भी वैसा ही है, लेकिन वह इस सब के बारे में पूछ नहीं सकती, इसीलिए वह चुपचाप उसके साथ जाना ही ठीक समझी। आर्यन आगे बैठकर कार चला रहा था, उसके पीछे तन्मय, रेहान और पूर्वी बैठे हुए थे। रेहान पूर्वी को देखते हुए कहता, मम्मा आपको मैं उन बच्चों से भी मिलवा लूँगा जो मुझे कहते थे मेरी मम्मा मुझे छोड़कर भाग गई, आज मैं उन सभी को दिखाऊँगा कि मेरी मम्मा वापस से मेरे पास आ गई। रेहान की बात सुनकर पूर्वी की नज़र तन्मय पर चली गई जो फोन में कुछ देख रहा था। तन्मय भी अच्छे से जानता था पूर्वी उसे ही देख रही है, लेकिन वह फिर भी अपनी नज़रें फोन की तरफ नहीं रखे हुए था। पूर्वी रेहान को देखते हुए हल्का सा मुस्कुराए और कहने लगी, मैं उन सभी बच्चों से मिलूंगी जो बच्चे आपको परेशान किए, लेकिन आपको मुझसे प्रॉमिस करना होगा कि आप कभी भी किसी भी बच्चों के साथ बुरा बर्ताव नहीं करोगे, ना है उसे मरोगे, ये सब बुरी बात होती है, मारना पीटना बहुत गंदी बात है। पूर्वी की बात सुनकर रेहान को कुछ याद आया और उसने अपने दोनों कान पकड़ के पूर्वी को देखने लगा। रेहान की इस हरकत को देखकर तन्मय, पूर्वी, आर्यन हैरान होकर रेहान को देखा। उन तीनों को समझ नहीं आया अचानक रेहान ने अपने दोनों कान को क्यों पकड़ा। इससे पहले कि पूर्वी उससे पूछती, रेहान ने कहा, सॉरी मम्मा, मैंने एक बार एक लड़का को मारा था जिस वजह से उसके पैर से ब्लड भी निकला। मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ मैं अब किसी को नहीं मारूंगा, जब भी मुझे कोई परेशान करेगा मैं आकर आपसे कहूँगा। रेहान की बात सुनकर तन्मय की बोहे सिकुड़ गई। इससे पहले कि पूर्वी रेहान को कुछ कहती है, तन्मय रेहान को अपने तरफ करते हुए कहा, क्या उस लड़के ने तुम्हें परेशान किया? कौन है लड़का, मुझे बताओ, मैं उसे सजा दूंगा। तन्मय की बात सुनकर पूर्वी हैरानी से उसे देखने लगी। वो सोचने लगी, तन्मय कैसा डैड है, डैड बच्चों को सिखाते हैं कि वो बुरा काम ना करे, यहाँ खुद उसके डैड है बुरा काम करने के बारे में खुद बोल रहे हैं। ये सोचकर पूर्वी तन्मय से कहती, आपको नहीं लगता बच्चों के सामने ऐसे नहीं कहना चाहिए, आपको तो रेहान को समझाना चाहिए, उससे पूछना चाहिए कि किसने तुम्हें परेशान किया। इसी वजह से बच्चे अपने पेरेंट्स से यही सीखते हैं। अगर आप अभी अपने बच्चों को कंट्रोल नहीं कीजिएगा तो आगे जाकर आपकी बातों को भी नहीं मानेंगे, वह अपना ही करेंगे जो उनका मन होगा। पूर्वी की बात सुनकर आगे बैठा आर्यन मुस्कुराते हुए कहा, बात तो आपने सही कही भाभी, मैंने भी कई बार तन्मय से कहा कि तुम रेहान को समझाया करो, लेकिन वह समझाने की जगह ये कहता किसने तुम्हें परेशान किया, मैं उसे सजा दूंगा। मुझे तो लगता है उससे वजह से रेहान उस लड़के को मारा होगा।
आर्यन की बात सुनकर पीछे बैठा तन्मय गुस्से में उसे देखने लगा क्योंकि वह जानता था आर्यन ने जो कहा है सच कहा है, पर आर्यन ये बात पूर्वी को बता रहा था जो कि उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। पूर्वी आर्यन की बात सुन के रेहान को देखते हुए कहती, कोई बात नहीं, आपने जो गलती की उसकी माफ़ी आपने मांग ली, ये अच्छी बात है। अब कभी भी कोई आपको परेशान करे तो आप सबसे पहले मुझे आकर बताइएगा। पूर्वी की बात सुन के रेहान मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाया। वही तन्मय का मूड काफी खराब था क्योंकि आज पूरा समय पूर्वी उसके आसपास ही रही। वह दिल तो कर रहा था पूर्वी को रास्ते से साफ कर दे, उसे एक पल भी अपने सामने ना दिखे, लेकिन अपने बेटे की वजह से उसे पूर्वी भी हर समय अपने पास ही दिखती थी। उसने तो सोचा था पूर्वी को लेकर नहीं जाएगा स्कूल, लेकिन रेहान की जिद की वजह से उसे पूर्वी को स्कूल लेकर जाना पड़ा। तन्मय सिर्फ अपने बेटे के सामने ही हार मान लेता, बाकी के सामने वह उससे हार मनवाता। कुछ ही देर में कार स्कूल के सामने रुकी। पूर्वी वह स्कूल को अच्छे से जानती थी क्योंकि यह वही स्कूल है जहां पहली बार रेहान ने उसे एक चॉकलेट दी थी। ये देखकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। तन्मय अच्छे से देख लिया था, लेकिन वह पूर्वी की इस मुस्कुराहट को गलतफहमी समझ लिया। उसे लगा कि पूर्वी स्कूल देखकर अपने दिमाग में कुछ सोच रही है। रेहान ने जब देखा उसका स्कूल आ गया तो वह अपनी मम्मा को देखते हुए कहा, चलो मम्मा मेरा स्कूल आ गया है। रेहान की बात सुनकर पूर्वी कुछ कह पाती उससे पहले ही तन्मय ने कहा, नहीं रेहान, तुम्हारी मम्मा को और भी काम है, कभी और तुम्हारी मम्मा तुम्हारे उन दोस्तों से मिल लेगी, अभी के लिए तुम स्कूल जाओ, वैसे भी काफी लेट हो गया है। तन्मय की बात सुनकर पूर्वी समझ चुकी थी कि उसने ऐसा क्यों कहा। रेहान ने जब अपने डैड की बात सुनी तो उसका चेहरा मुरझा गया, लेकिन वह अपनी डैड को कुछ कह नहीं कहता। वह जानता था उसके डैड ने जो कहा है वह इस समय सही है, उसकी मम्मा को और भी बहुत सारे काम होंगे, इसीलिए उसने मुस्कुराते हुए पूर्वी से कहा, ओके मम्मा आप जाओ, अभी वैसे भी कुछ दिन के बाद मेरे स्कूल में प्रोग्राम होगी, तब आप मेरे सारे दोस्तों से भी मिल लेना, अभी मैं स्कूल चलता हूँ। ये कहकर रेहान पूर्वी के गालों पर किस किया और फिर तन्मय के पास आकर उसके गालों पर। तन्मय ने जब ये देखा तो उसकी आंखें हैं हैरानी से चोरी हो गई, क्योंकि एक तरफ से से पूर्वी के एहसासों का छुअन था। रेहान ने अपने होठों से पहले पूर्वी को किस किया और फिर उसी होठों उसे यह सोचकर वह आंखें छोटी करके रेहान को देखने लगा, लेकिन हमारा रेहान तो अपने में ही मगन था। आज पहली बार रेहान के चेहरे पर अलग ही नूर नजर आई। अब आए भी क्यों ना उसकी मम्मा उसके साथ स्कूल आई थी। आर्यन ने रेहान को पूर्वी की गोद से लिया और उसे स्कूल छोड़ने चले गया।
आर्यन रेहान को स्कूल के अंदर छोड़कर वापस आया, फिर कार के अंदर बैठकर तन्मय को देखने लगा। तन्मय ने जब आर्यन के चेहरे को देखा तो उसने कहा, मेरे ऑफिस जाने से पहले थोड़ी दूर जाकर कार को रोकना। तन्मय की बात सुनकर आर्यन को समझ नहीं आया कि उसने ऐसा क्यों कहा, पर वो ज़्यादा सवाल ना करके कार को स्टार्ट किया और वहां से निकल गया। तन्मय की बात को याद करके उसने वैसा ही किया जैसा तन्मय ने कहा था। वह कार को स्कूल से थोड़ी दूर जाकर एक खाली सुनसान रास्ते में रोका। सुनसान सड़क पर कार रोकते हुए देखकर पूर्वी हैरानी से कभी आर्यन को देखती तो कभी तन्मय को। उसे समझ नहीं आया कि सुनसान सड़क पर कार को क्यों रोकी गई है। तन्मय ने कार के रुकते ही पूर्वी को देखा। दो मिनट तक पूर्वी को देखने के बाद उसने कोल्डनेस के साथ कहा, ये कार मैंने तुम्हारे लिए रोकी है, तुम्हें क्या लगता है तुम मेरे साथ इस कार में बैठकर मेरे ऑफिस जाओगी? वैसे भी तुम्हारा कोई काम नहीं है मेरे ऑफिस में, तो यहाँ उतरो और चुपचाप निकल जाओ। तन्मय की बात सुनकर पूर्वी हैरान रह गई। उसे समझ नहीं आया उसने ऐसा क्यों किया। इससे अच्छा तो वह उसे स्कूल के पास ही छोड़ देता, वहां पर उसे ऑटो रिक्शा तो मिल ही जाता आसानी से, पर इस जगह पर उसे तो ऑटो रिक्शा क्या कोई मदद करने वाला भी नहीं मिलेगा। उसे तन्मय पर काफी गुस्सा आ रहा था, पर वह चुपचाप उसकी बात को मानकर कार से बाहर निकल गई। वह चाहती तो उससे लड़ सकती थी, पर सुबह वाले हादसे की बात से उसे तन्मय से बहुत डर लगने लगा। आगे बैठा आर्यन ये सब देखकर थोड़ा गुस्से में तन्मय से कहा, ये क्या हरकत है तन्मय, अगर तुम्हें भाभी को अपनी कार से बाहर निकाला था तो स्कूल के पास से उतार देते, ऐसे खाली सड़क पर छोड़ने का क्या मतलब है? तुम्हें पता है ना इस समय का माहौल कैसा है, ऐसे भाभी अकेले सुनसान रास्ते से कैसे जाएगी, उन्हें यहाँ पर ऑटो भी नहीं मिलेगी। आर्यन की बात सुनकर तन्मय अपना फोन चलाते हुए कोल्डनेस से उसे देखा और कहा, तुम्हें उसकी इतनी ही फिक्र हो रही तो तुम भी यही उतर जाओ, वरना चुपचाप ऑफिस चलो। अगर तुम्हें उस पर इतना ही दया आ रहा तो मेरे पास रहने की कोई जरूरत नहीं है। ये कहकर तन्मय अपने फोन चलाने लगा। तन्मय को गुस्से में देखकर आर्यन घबरा गया, क्योंकि तन्मय उसे ऐसा तभी कहता था जब वह काफी गुस्से में रहता और यह सच था, अगर आर्यन उसके इस गुस्से के बीच में कुछ भी कहता था तो वह उसको बुरी तरह से घायल कर देता और हॉस्पिटल में भर्ती रहता। ये सोचकर वह चुपचाप कार को स्टार्ट किया और वहां से निकल गया। उसे पूर्वी के लिए काफी बुरा लग रहा था, लेकिन उसके पास कोई और ऑप्शन भी नहीं रहा क्योंकि उसका शैतान उसे काफी समय से घूर रहा था।
पूर्वी के सामने से कार झट से निकल गई। वह अपनी आस भरी नजरों से कार को जाते हुए देख रही थी। उसे थोड़ी उम्मीद थी कि वह कार वापस आएगी, पर पाँच मिनट से दस मिनट हो गया, वह कार वापस नहीं लौटी। वह दस मिनट तक वहीं खड़ी होकर कार का इंतजार करती रही, पर कार वापस नहीं आई। ये देखकर उसकी आंखें छलक उठी। वह अपने आंसुओं को पोंछकर पैदल चलने लगी। तभी उसका फोन रिंग हुआ। अपने फोन पर पृथ्वी का कॉल आते हुए देखकर वह जल्दी से अपनी आवाज को नॉर्मल की, फिर पृथ्वी का कॉल उठाए। पृथ्वी ने जब देखा कि पूर्वी ने उसका कॉल उठा लिया तो वो परेशानी भरी आवाज में पूर्वी से कहा, क्या यार पूर्वी, कहाँ हो तुम? तुम्हें पता है मैंने तुम्हें कितने कॉल लगाए, मैं कितना डर गया था जब तुमने पूरे 24 घंटे में मुझसे एक बार भी बात नहीं की। मुझे पता है तुम्हारी बहन की शादी थी, पर इतना भी क्या बिजी यार कि तुम मेरा फोन तक नहीं उठाए। तुम्हें पता है मैं कितना परेशान हो रहा था, मुझे समझ नहीं आया कि मैं तुम्हारे बारे में कैसे पता करूं। एक बार तो मन हुआ कि तुम्हारे घर चले जाऊं, पर मैं ऐसा कर नहीं सकता था। अब तुम कुछ बोलोगे? चुप क्यों हो? मैं तुमसे कब से सवाल कर रहा हूँ और तुम होली चुपचाप मेरी बातों को सुन रही हो। पृथ्वी की आवाज सुनकर पूर्वी को काफी रोना आ रहा था। उसका गला भर गया। उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि पृथ्वी को कुछ जवाब दे। वह अपना फोन खुद के कान से दूर की, फिर लंबी लंबी सांसें लेने लगी ताकि वह खुद को नॉर्मल कर पाए। जब उसे लगा कि वह नॉर्मल हो गई तो वापस से फोन को अपने कान के पास लेकर आई और पृथ्वी से कहने लगी, पृथ्वी मुझे तुमसे मिलना है, अभी इसी वक्त मैं तुम्हें एड्रेस सेंड कर रही हूँ, तुम वहाँ पर आओ, मुझे तुम्हें कोई ज़रूरी बात बतानी है, अभी मैं फ़ोन पर तुम्हें कुछ भी नहीं बता सकती हूँ, मिलने के बाद ही मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगी, ज़्यादा सवाल मत करना, चुपचाप वहाँ चले आना जहाँ मैं तुम्हें आने को कह रही हूँ। ये कहकर पूर्वी फ़ोन कट कर दी, क्योंकि वह जानती थी अगर वह फ़ोन कट नहीं करेगी तो पृथ्वी परेशान होकर उससे फ़ोन पर बहुत सारे सवाल करेगा और उसका जवाब वह नहीं दे पाएगी। वह सोच ली थी आज वह पृथ्वी से मिलकर उसे सब कुछ बता देगी। वह अपना फोन एक नज़र देखती फिर पैदल ही वहां से जाने लगी जहां पर उसे पृथ्वी से मिलना था। Audio by Sakil J X zero seven. एक रेस्टोरेंट में टेबल के पास एक लड़का बैठा हुआ था। उसके चेहरे से लग रहा था कि जैसे वह किसी का इंतजार कर रहा। अभी तक वहां पर दो तीन वेटर आ चुके थे, लेकिन उसने उन सभी वेटर को अभी वहां से जाने के लिए कह दिया क्योंकि उसे किसी का इंतजार था। वह बार बार अपने घड़ी में समय देख रहा था और दरवाजे की तरफ वहाँ का स्टाफ भी यह समझ गया कि वो लड़का किसी का इंतजार कर रहा है, इसीलिए उसने मैनेजर से उसके बारे में बताया तो मैनेजर ने कहा कि तुम 10 मिनट और रुक जाओ, अगर वो ऑर्डर नहीं किया तो तुम उसे यहाँ से जाने को कह देना। मैनेजर की बात सुनकर स्टाफ ने वैसा ही करने का सोचा और 10 मिनट वेट करने के लिए उसने दूसरे कस्टमर को सर्व करने के लिए चला गया। इधर वह लड़का बैठकर बार बार दरवाजे की तरफ देख रहा था कि तभी उसकी नज़र एक लड़की पर गई जो उस रेस्टोरेंट के दरवाजे को पकड़कर खड़ी थी। उस लड़के ने जैसे ही उस लड़की को देखा तो उसके चेहरे पर बहुत बड़ी स्माइल आ गई और उसने अपनी जगह से उठकर उस लड़की से कहा, पूर्वी मैं यहाँ हूँ। अपना नाम सुनते ही पूर्वी की नज़र टेबल के पास खड़े पृथ्वी पर चली गई। वह पृथ्वी को देखते हैं जल्दी से उसके पास आए और लंबी लंबी साँसें लेने लगी। पूर्वी को ऐसे हौंफते हुए देखकर पृथ्वी कंफ्यूज होकर कहता, तुम ऐसे हाँफ क्यों रही हो? मुझे लग रहा है जैसे तुम भागते हुए आई हो, क्या तुम्हारे पीछे कोई गुंडा पड़ गया था? पृथ्वी की बात सुनकर पूर्वी अपनी सांसों को काबू की और फिर उसे देखते हुए कहने लगी, नहीं पृथ्वी, वह ऑटो नहीं मिला तो मुझे पैदल ही आना पड़ा, पर यह सब तुम छोड़ो, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ बुलाई हूँ। पूर्वी की बात सुनकर पृथ्वी ने पूर्वी को जल्दी से अपने गले लगा लिया और खुश होकर कहने लगा, मुझे पता है तुम यहाँ क्या बात करने आई हो, यही ना कि भूमि की शादी हो गई और अब तुम अपने मॉम डैड से हमारे बारे में बात करोगी या तुमने कर ली। पता है मैं ये जानने के लिए कितना इंतजार किया, मुझे तो वेट ही नहीं हो रहा है कि कब हम दोनों की शादी होगी। पृथ्वी को इतना खुश देखकर और उसे अपने गले लगे हुए देखकर प्राची बेबस रह गई। उसे समझ नहीं आया कि वह पृथ्वी को सच्चाई कैसे बताएँ। उसको काफी रोना भी आ रहा था। उसने अपना हाथ आगे बढ़ाकर पृथ्वी के पीठ पर रखी और धीरे आवाज में उसके कान के पास बोली, नहीं पृथ्वी, मुझे तुमसे कुछ और ही बात करनी है। पूर्वी की बात सुनकर पृथ्वी उससे दूर हुआ और उसके चेहरे को देखने लगा। पूर्वी की आंखों में आंसू देखकर पृथ्वी परेशान सी आवाज में कहा, पूर्वी हमें तो खुश होना चाहिए। भूमि की शादी अब हो गई है तो हमारे लिए आसानी है, अब हम कभी भी तुम्हारे मॉम डैड से इस बारे में बात कर सकते हैं और मुझे पूरा भरोसा है तुम्हारे मॉम डैड एक ना एक दिन इस बार मान जाएंगे। तुम्हें रोने की जरूरत नहीं है, तुम्हें पता है मैं कितना खुश हूँ, अब तुम मेरी बनोगी, मैं कभी भी तुम्हें खुद से दूर जाने नहीं दूंगा। मैं तुमसे इस कदर प्यार करता हूँ कि तुम्हें खोने से भी डर लगने लगा है, तुम सिर्फ मेरी हो और मेरी ही रहोगी।
पृथ्वी की यह सब बातें सुनकर पूर्वी की हिम्मत नहीं हुई उसे सच्चाई बताने में, क्योंकि पृथ्वी बहुत खुश नजर आ रहा था और वह सच्चाई बताकर पृथ्वी का दिल नहीं तोड़ना चाहती, इसलिए वह चुपचाप कुर्सी पर बैठ गई और हल्का सा मुस्कुराते हुए पृथ्वी से कहने लगी, हाँ तुम सही कह रहे हो, हम कोशिश करेंगे, पर मुझे तुमसे कहना था कि हम अभी कुछ दिन तक इस बारे में मॉम डैड से बात नहीं करेंगे। जब मेरे मॉम डैड का मूड ठीक हो जाएगा तो मैं खुद मॉम डैड से बात कर लूंगी, लेकिन तब तक के लिए प्लीज़ तुम खुद आगे आकर मेरे मॉम डैड से बात मत करना, मैं कोशिश करूंगी कि जल्दी उन्हें मना लूं। पूर्वी की बात सुनकर पृथ्वी उसके हाथों पर हाथ रखा और मुस्कुराते हुए कहने लगा, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, तुम फिक्र मत करो, तुम बस अपना ख्याल रखना। ये कहकर उसकी नज़र अचानक पूर्वी के हाथ पर बंदे पट्टी पड़ गई। उसने जैसे ही पूर्वी के हाथ को देखा तो वो परेशान होकर पूर्वी से कहा, ये क्या हुआ तुम्हें, ये कब लगा चोट, तुमने मुझे बताया भी नहीं। एक तो तुम मुझे अब कॉल नहीं करती हो जल्दी, मैं मानता हूँ तुम्हारी बहन की शादी हो रही थी इसलिए तुम कॉल नहीं की, पर तुम्हें एक बार तो कॉल करना चाहिए था। ये चोट लगी तब भी तुम मुझे कॉल नहीं थी, तुम तो हमेशा मुझे मैसेज करती थी जब भी तुम्हें चोट लगी, फिर यह क्यों नहीं की? पृथ्वी की बात सुनकर पूर्वी को मन ही मन काफी रोना आ रहा था, क्योंकि उसे पृथ्वी और तन्मय में बहुत ही अंतर नजर आया। एक तरफ तन्मय जो उसे दर्द देना चाहता है, वहीं दूसरी तरफ पृथ्वी जो उसके लिए इतना परेशान हो रहा। ये देखकर उसे अब यह शादी करने पर पछतावा हो रहा था। उसे पृथ्वी के लिए काफी बुरा लग रहा था, लेकिन वह अपने आप को नॉर्मल करके पृथ्वी से कहने लगी, यह चोट बस हल्की सी चोट है, मैं खाना बना रही थी तभी थोड़ी सी लग गई, पर पापा ने इसे पट्टी कर दिया, तुम फिक्र मत करो, इतनी फिक्र क्यों करते हो, तुम्हें पता है ना तुम्हारी ऐसी हरकत की वजह से तुम्हें खोने से डरती हूँ मैं। पूर्वी की बात सुनकर पृथ्वी के चेहरे पर प्यारी सी मुस्कान आ गई। वो मुस्कुराते हुए पूर्वी से कहा, इसीलिए तुम्हें इतना प्यार करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे खोने से डरो। खैर यह सब बात अब छोड़ो, अब तुम्हारी बहन की शादी जब हो ही गई है तो तुम मुझसे मिलते रहोगी, अब तुम्हारे सर पर कोई भी टेंशन नहीं है, तो अब तुम बेफिक्र होकर मुझसे मिल सकती हो। वैसे मुझे तुमसे एक बात बतानी थी, क्या तुम वापस से कबड्डी खेलना चाहोगी? पृथ्वी की बात सुनकर पूर्वी अपना हाथ पृथ्वी से दूर की ओर हैरान होकर उसे देखने लगी। जब पृथ्वी ने पूर्वी को हैरान होते हुए देखा तो वह उसे समझाते हुए कहा, मैं जानता हूँ तुम अब कबड्डी खेलना नहीं चाहोगी, पर तुम भूल गई हो ये तुम्हारा सपना है, उस हादसे को भूलकर तुम फिर से शुरुआत कर सकती हो, तुम्हारे फैंस अभी भी तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, तुम चाहो तो वापस से ये सब स्टार्ट से कर सकती हो और मैं तुम्हारी मदद करूंगा वापस जैसे पहले करता था।
पृथ्वी की बात सुनकर पूर्वी की आंखें नम हो गई, वो ना में सर हिलाते हुए कहती, अब मैं कबड्डी की तरफ नहीं बढ़ूँगी, कोई और काम है तो मुझे बता दो, अगर कबड्डी के बारे में तुम्हें बात करना है तो I am sorry, मैं कबड्डी गेम नहीं खेलूंगी, मुझे पता है जितना बड़ा सपना मेरा रहा है कबड्डी खेलना, उससे ज़्यादा बड़ा सपना तुम्हारा रहा है मेरा कबड्डी प्लेयर बनना, पर उस हादसे के बाद मैं पागल नहीं हूँ कि कबड्डी की तरफ नहीं बढ़ूँगी। पूर्वी की बात सुनकर पृथ्वी समझ चुका था पूर्वी अब इस कबड्डी गेम में वापस नहीं आएगी, इसलिए उसने गहरी सांस लेकर पूर्वी से कहा, अगर तुम्हारी यही इच्छा है तो ठीक है, मैं तुम्हें फोर्स नहीं करूंगा, मैं तो बस चाहता था तुम वापस से अपने सपने को पूरे करो, तुम्हें अगर नहीं खेलना तो कोई बात नहीं, तुम्हें जिसमें खुशी मिलती है तुम वही करना, कोई भी तुम्हें फोर्स नहीं करेगा। पृथ्वी की बात सुनकर पूर्वी मुस्कुराने लगी कि तभी उसकी नजर समय पर गई। समय देखकर पूर्वी जल्दी से अपनी कुर्सी से उठी और पृथ्वी से कहने लगी, मुझे भी जाना होगा, मुझे अभी स्कूल में मतलब मुझे अभी घर जाना है, इम्पोर्टेंट काम है, मैं तुमसे बाद में मिलती हूँ, मैं जब भी तुमसे मिलूंगी तुम्हें मैसेज कर दूंगी, तुम मुझे कॉल मत करना वरना मेरी बड़ी मॉम और मॉम को शक हो जाएगा, I hope तुम मेरी बात को समझ सकते हो। ये कहकर पूर्वी बिना पृथ्वी की बात सुने वहां से निकल गई क्योंकि उसे जल्द से जल्द स्कूल पहुंचना था, रेहान की छुट्टी होने वाली है। पूर्वी को इतनी जल्दी में जाते हुए देखकर पृथ्वी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वह जाती हुई पूर्वी को देखते हुए खुद से कहा, ओ my God, इस लड़की के सामने मुझे ना जाने कितने नाटक और करने पड़ेंगे, एक तो इसका बाप शादी के लिए मान नहीं रहा है, मुझे तो लग रहा है अब मुझे ही सब कुछ करना पड़ेगा, अब तो एक ही रास्ता बचा है मेरे पास और वह रास्ता ये कहकर उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आ गई। वह बैठकर यही सब सोच रहा था कि तभी एक लड़की उसके पास आई और उसके बगल वाले कुर्सी पर जाकर बैठ गई। पृथ्वी ने जब उस लड़की को देखा तो वह मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुमने सब कुछ सुन लिया बरखा? पृथ्वी की बात सुनकर बरखा उसे गुस्से में देख रही थी, क्योंकि उसे यह जानकर बहुत गुस्सा आया कि पृथ्वी पूर्वी को वापस से कबड्डी गेम में लाने की सोच रहा है। वो गुस्से में पृथ्वी को देखकर कहती, तुम तो पहले मुझे ये बताओ तुम्हारे दिमाग में आखिर चल क्या रहा है, एक तरफ तो मुझे कहते हो पूर्वी अब कभी भी कबड्डी गेम में नहीं आएगी और दूसरी तरफ तुम उस पूर्वी को कबड्डी गेम में लेकर आ रहे हो, तुम शायद भूल रहे हो तुमने मुझे वादा किया था, जिस तरह सालों पहले पूर्वी की जगह तुमने मुझे जिताया उसी तरह तुम आगे भी चलकर मुझे ही जिताओगे, तो फिर तू वापस से पूर्वी को कबड्डी गेम में लाने की सोच भी कैसे सकते हो?
बरखा की बात सुनकर पृथ्वी तिरछी स्माइल करते हुए कहा, तुम्हें लगता है मैं ऐसा करूँगा? Are you mad? मैं तो बस उसके पुराने जख्म को ताज़ा करने की कोशिश कर रहा था और मेरा कोशिश कामयाब भी हुआ। मैं तो जानबूझकर यह बात कहा था कि पूर्वी अपने उस कबड्डी गेम को याद करे। तुम्हें तो पता ही है कबड्डी गेम पूर्वी के लिए उसकी जान के बराबर है। तुम ये सोच भी कैसे सकती हो? तुम्हारी जगह मैं उस बहन जी को ये कबड्डी गेम जीतने दूँगा। तुम शायद भूल रही हो सालों पहले कबड्डी मैच वाले दिन क्या हुआ था। ये कहकर वो शैतानों की तरह मुस्कुराने लगा। पृथ्वी की बात सुनकर बरखा के चेहरे पर भी शैतानी मुस्कुराहट आ गई। वो मुस्कुराते हुए पृथ्वी से कहने लगी, ओह तो ये बात है, मैं तो एक पल के लिए डर ही गई थी। मुझे लगा कहीं तुम्हें उस पूर्वी से सच्चा वाला प्यार तो नहीं हो गया, क्योंकि जिस तरह से तुम उसकी फिक्र कर रहे थे, केयर कर रहे थे, उसे देखकर किसी को भी लगेगा कि तुम पूर्वी से सच्चा वाला प्यार करते हो, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। अब तो मुझे उस दिन का इंतजार है जिस दिन तुम और पूर्वी शादी करोगे। बरखा की बात सुनकर पृथ्वी हँसते हुए कहा, मुझसे ज्यादा लगता है तुम्हें इंतजार है उस दिन का, तभी तुम एक ही बात हर टाइम कहती रहती हो। वैसे तो मैं समझ सकता हूँ तुम्हें क्यों इंतजार है। बाय the way अभी फिलहाल अपने इंतजार को और इंतजार करवाओ, क्योंकि उसके मॉम डैड अभी उसकी शादी के लिए राजी नहीं है। हो सकता है भूमि की शादी अभी हुई है तो वह अपनी दूसरी बेटी की शादी जल्दी नहीं करवाना चाहते, पर कोई नहीं, मैं पूर्वी को इस कदर तर पाऊंगा कि वह खुद मजबूर हो जाएगी जल्दी मुझसे शादी करने के लिए। पृथ्वी की बात सुनकर बरखा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और वह मुस्कुराते हुए पृथ्वी को देखने लगी। पृथ्वी भी डेविल स्माइल करके बरखा को देखे जा रहा था। इधर तन्मय का ऑफिस। तन्मय आर्यन के साथ अपनी ऑफिस आया हुआ था। वह अपने केबिन में बैठकर लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था। तभी आर्यन अपने हाथों में एक फाइल लेकर तन्मय के सामने आया। जब तन्मय ने आर्यन को अपने सामने देखा तो वह अपने लैपटॉप पर काम करते हुए कोल्ड आवाज में कहा, क्या तुम्हें उस लड़की के बारे में कुछ पता चला? तन्मय की आवाज़ सुनकर आर्यन ने फाइल को उसके सामने रखा और पूर्वी की लाई हुई पूरी जानकारी उसे बताने लगा। जब तन्मय ने फाइल में पूर्वी की डिटेल देखी तो उसकी आंखें छोटी हो गई। उसने आर्यन को देखते हुए कहा, इसका मतलब ये लड़की ड्रग्स लेती है, यानी कि इस लड़की को इसीलिए कबड्डी गेम से निकाला गया क्योंकि इसका कैरेक्टर इतना गिरा हुआ है। I can't believe ये लड़की तो मेरे सोच से भी ज़्यादा ऊपर निकल गई। मुझे इस लड़की पर पहले से ही शक था, अब मेरा शक यकीन में बदल गया। ये लड़की मेरे बेटे के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। मुझे बस एक बार पता चल जाए ये लड़की अगर उस औरत की भेजी हुई लड़की हुई तो मैं इस लड़की को रास्ते से ख़त्म कर दूंगा।
आर्यन ने जब तन्मय की बात सुनी तो वह तन्मय को देखते हुए कहा, यार तन्मय, मुझे नहीं लगता है पूर्वी भाभी ऐसी लड़की होगी, मुझे तो लगता है उन्हें ड्रग्स केस में फंसाया गया है, ऐसा उन्होंने खुद मुझे बताया था कि उनके साथ कितना कुछ हुआ, इतना कुछ हो जाने के बाद उन्होंने अपना सपना पीछे छोड़ दिया, तुम्हें नहीं लगता हमें उनकी मदद करनी चाहिए? आर्यन की बात सुनकर तन्मय ने गुस्से भरी नजरों से उसे देखा। उसे ये देखकर अच्छा नहीं लगा कि आर्यन उस लड़की की तरफदारी कर रहा है जिस लड़की को वह देखना भी पसंद नहीं करता। उसने कोल्डनेस के साथ आर्यन को देखते हुए कहा, तुम्हें नहीं लगता है मुझे तुम्हें पनिशमेंट देनी चाहिए क्योंकि तुम अपने काम से अब पीछे हट रहे हो? तुम्हें याद नहीं मैंने तुमसे क्या कहा था, अगर तुम किसी दिन भी मेरे काम नहीं आए तो उस दिन तुम्हारी सजा क्या होगी? लगता है तुम भूल गए हो, कोई नहीं, मैं तुम्हें फिर से याद दिला देता हूँ। दो दिन तक तो उस जगह पर जाकर मेरे आदमियों के साथ गन शूट प्रैक्टिस करोगे। Because I know तुम गन चलाने समय कितने बड़े बेवकूफ़ी करते हो, इतनी बार सजा देने के बाद भी तो गन चलाना ठीक से नहीं सीखे, इसलिए जब तक तो ये सीख नहीं लेते तब तक तुम्हें मैं यही सजा देता रहूँगा। अगर तुमने वापस से उस लड़की की मेरे सामने तारीफें की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, मैं ये भूल जाऊंगा कि तुम मेरे कुछ लगते हो, मैं जल्दी अपना नहीं सुनता हूँ तो तुम्हारा कैसे सुन लूँगा। तन्मय की इतनी बड़ी बातें सुनकर आर्यन की हिम्मत नहीं हुई कि वह अब दोबारा पूर्वी के लिए कुछ कहे। उसे अब पछतावा हो रहा था कि उसने क्यों अभी पूर्वी की तारीफ की और उसे इतनी बड़ी सजा मिल गई है कि उससे अब वह सजा भुगतनी होगी। जब भी तन्मय उसे यह सजा देता है तो उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि यह सजा उसके लिए सजा कम मौत के कुएं में जाना ज्यादा लगता है। उसने तन्मय को देखा और कहा, तुमने अब जब मुझे सजा दे ही दी तो क्या मैं ये सजा दो दिन बाद करूं? आर्यन की बात सुन के तन्मय की आंखें छोटी हो गई। वह आर्य से कुछ कह पाता तभी उसका फोन रिंग हुआ। उसने अपने फोन को एक नज़र देखा, फिर उसे उठाकर अपने कान के पास लगाया। फोन के दूसरे तरफ से किसी ने तन्मय से ऐसा कुछ कहा जिसे सुनने के बाद तन्मय की आंखें गुस्से से लाल होने लगी। उस आदमी की पूरी बात सुनने के बाद तन्मय फोन को रखा और अपना कोट पहनकर वहां से निकल गया। जब आर्यन ने ये देखा तो वह भी जल्दी से तन्मय के पीछे चले गया। तन्मय के एक्सप्रेशन को देखने के बाद वह इतना तो समझ गया कि पक्का कोई खबर मिली है जिसे सुनने के बाद तन्मय वही गुफा के पास जाने वाला है। इधर दूसरी तरफ स्कूल में पूर्वी रेस्टोरेंट से निकलने के बाद ऑटो पकड़ के सीधे स्कूल आई। जब वह स्कूल पहुंची तो उसकी नज़र सभी बच्चों पर पर गई जो छुट्टी होते ही अपने पेरेंट्स के साथ वहां से जा रहे थे। सारे बच्चे के जाने के बाद पूर्वी वहीं खड़ी रही और रेहान का इंतजार करने लगी।
जब उसने देखा कि सभी बच्चे निकल गए लेकिन रेहान नहीं निकला तो वह थोड़ा परेशान हो गई। उसे घबराहट होने लगे कि रेहान अभी तक स्कूल से निकला क्यों नहीं। वह जल्दी से स्कूल के अंदर गई तो उसे वहाँ पर एक स्कूल का गार्ड नजर आया। जब गार्ड ने पूर्वी को देखा तो वह कंफ्यूज होकर उसके पास आया और कहने लगा, जी आप कौन? गार्ड की बात सुनकर पूर्वी परेशान भरी नजरों से उन्हें देखते हुए कहती, मैं रेहान के माँ हूँ, मैं उसे लेने के लिए यहाँ आई हूँ, पर वह अभी तक स्कूल से बाहर नहीं निकला, क्या आप मुझे बता सकते हैं वह कहाँ है? पूर्वी की बात सुनकर उस गार्ड की आंखें छोटी हो गई क्योंकि उसने कभी भी पूर्वी को नहीं देखा था। स्कूल में रेहान को लेने के लिए कभी तन्मय आया करता तो कभी आर्यन या फिर उन दोनों का एक खास बॉडीगार्ड, लेकिन आज पहली बार पूर्वी को देखकर उस गार्ड को यकीन नहीं हुआ कि यह रेहान की माँ है। तन्मय स्कूल में सभी टीचर प्रिंसिपल गार्ड को ऑर्डर दे रखा था कि कोई भी अनजान रेहान को लेकर ना जाए। ऐसे में पूर्वी को उसकी माँ बताते हुए देखकर वह गार्ड को गुस्सा आने लगा। वह गुस्से में पूर्वी से कहा, अब तुम आ गई हो रेहान को अपना माँ बताते हुए। यहाँ बहुत सारे लोग रेहान के कुछ ना कुछ लगते हैं और उसे यहाँ से ले जाने की कोशिश करते हैं, पर हम इतने बड़े बेवकूफ़ नहीं है जो तुम्हें करने देंगे। अभी थोड़ी देर पहले ही एक आदमी आया था और वह रेहान को अपना अंकल बता रहा था ताकि वह रेहान को अपने साथ लेकर जाए, लेकिन उसकी चालाकी यहाँ नहीं चली। वह रेहान को यहाँ से लेकर जाता उससे पहले ही हमारे सर तन्मय आहूजा के बॉडीगार्ड ने उसे पकड़ लिया। गार्ड की बात सुनकर परेशान हो गई। उसे लगा नहीं था कि इतना कुछ हो गया होगा, लेकिन गार्ड उसकी बातों पर यकीन ही नहीं कर रहा था, जिस वजह से उसने गार्ड से कहा, आप मुझे बस इतना बता दीजिए, क्या तन्मय के बॉडीगार्ड रेहान को यहाँ से लेकर चले गए हैं? पूर्वी की बात सुनकर गार्ड ने हाँ में सर हिलाते हुए कहा, जिस समय ये सब हुआ था उसी समय रेहान को उसके बॉडीगार्ड लेकर चले गए। मुझे तुम पर डाउट हो रहा है, सच सच बताओ तुम भी उन्हीं में से कोई हो जो यहाँ पर रेहान को किडनैप करने के लिए आई हो। मैं अभी जाकर तन्मय सर से तुम्हारी कंप्लेंट करूंगा, फिर वह तुम्हें अपने तरीके से बताएंगे। गार्ड की बात सुनकर पूर्वी गुस्से में उससे कहती, यहाँ मैं रेहान को लेकर परेशान हूँ और एक आप हो कि मेरी बातों पर यकीन नहीं कर रहे हैं। क्या आपने कल की न्यूज़ नहीं देखी थी? मिस्टर तन्मय आहूजा ने शादी की है और उनकी शादी जिस लड़की से हुई है वो लड़की मैं ही हूँ। अगर आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं हो रहा है तो आप मिस्टर आर्यन आहूजा से पूछ लीजिए। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ये बताने के लिए कि रेहान अभी इस समय कहाँ पर है। ये कहकर पूर्वी गुस्से में स्कूल से बाहर निकल गई। वह जल्दी से ऑटो पकड़कर आहूजा मेंशन के लिए निकल गई क्योंकि उसे घर जाकर सबसे पहले रेहान को देखना था।
जब उसे पता चला स्कूल में इतना कुछ हो गया है तब से वह रेहान को लेकर काफ़ी परेशान थी। पूर्वी को गुस्से में जाते हुए देखकर और उसकी बातों को सुनने के बाद गार्ड की बोलती बंद हो गई। उसने बस एक तक में गेट को देखता रहा। वही इधर दूसरी तरफ़ तन्मय आर्यन के साथ अपने वही गुफा में वापस आया जिस गुफा में वह कई बार आ चुका। जब वह गुफा के अंदर आया तो उसकी नज़र घुटने के बल बैठे हुए एक आदमी पर गई। उस आदमी के चेहरे पर घबराहट साफ़ नज़र आ रही थी। ये देखकर तन्मय उस आदमी के करीब आया और अपनी गुस्से भरी नज़रों से उसे देखकर कहने लगा, तो तू ही वो जो मेरे बेटे को किडनैप करने आया। ये कहने के बाद तन्मय धीरे से नीचे की ओर झुका। जब उस आदमी ने तन्मय को अपने इतने करीब देखा तो वो और ज़्यादा घबरा गया। उसकी घबराहट की वजह से उसके चेहरे से पसीने की बूंदें गिरने लगी। तन्मय ने जब ये देखा तो वह अपना हाथ धीरे से आगे बढ़ाया और उस आदमी का एक हाथ पकड़ा। उसके उस हाथ को पकड़ने के बाद तन्मय शैतानी मुस्कुराहट लिए कहा, तुम्हें पता है मेरे घर के नौकर भी मेरे बेटे को छूने की हिम्मत नहीं करते और तुमने अपने इन गंदे हाथों से मेरे बेटे को छूने की हिम्मत की हूँ। इस गुनाह की सजा में तुझे बेहद दर्दनाक मौत देता, लेकिन अगर तूने मुझे तेरे बॉस की सारी डिटेल बता दी तो मैं तुझे जाने दूँगा। जब आदमी ने तन्मय की बात सुनी तो वह अपने हाथ को उससे पीछे करने लगा, लेकिन तन्मय ने उस आदमी का हाथ इतने ज़ोर से पकड़ा था। वह आदमी अपना हाथ तन्मय से छुड़ा ही नहीं पाया। जब तन्मय ये देखा तो वह गुस्से में अपने पॉकेट से एक लाइटर को निकाला और बड़े आराम से उस आदमी से कहा, अच्छा तो मुँह बंद रखने का इरादा है, ठीक है, तुम मेरे हाथ में ये लाइटर तो देख ही रहे हो, ये लाइटर जर्मनी में बना एक लिमिटेड एडिशन है, पर इससे सिगरेट नहीं जलाई जाती बल्कि चीजें काटी जाती है। बिल्कुल ऐसे ये कहकर तन्मय ने उस आदमी की एक उंगली काट दी। जैसे ही तन्मय ने उस आदमी की उंगली को काटा, उस आदमी की जोर से चीख निकल गई। उसकी चीख इतनी दर्दनाक थी कि अगर वह गुफा कोई पब्लिक जगह पर होती तो वहाँ से गुजरते लोगों को सुनाई जरूर देता। लेकिन पहले उंगली कटने के बाद भी उस आदमी ने तन्मय से कुछ नहीं कहा। ये देखकर तन्मय ने उसकी दूसरी उंगली को पकड़ा और गुस्से में दांत भींचते हुए कहा, चल अब बता, अपना मुँह खोलेगा नहीं? ठीक है, वैसे तुम्हें पता है एक उंगली कट जाने के बाद इंसान कुछ चीजें नहीं कर पाता, लेकिन अगर दूसरी उंगली भी कट जाए तो उसका पूरा हाथ बेकार हो जाता है। ये कहकर तन्मय ने उसकी दूसरी उंगली को भी काट दिया। तन्मय यह इतने दर्दनाक तरीके से कर रहा था कि कोई अगर देख ले तो उसका रूह कांप जाए, पर वहां मौजूद लोग तन्मय के आदमी थे जिसको इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ा। उन सबको इतनी अच्छी ट्रेनिंग दी गई थी जिस वजह से उन सबको ये सब देखने की आदत हो चुकी थी। दूसरी उंगली कट जाने के बाद वह आदमी की फिर से चीख निकली। उसने अपने दर्द को बर्दाश्त करके तन्मय से कहा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा कि किसके कहने पर मैं तुम्हारे बेटे को किडनैप करने के लिए स्कूल गया था। उस आदमी की बात सुनकर तन्मय शैतानों की तरह मुस्कुराया और उसके तीसरी उंगली को पकड़कर कहा, मुझे ना सुनना पसंद नहीं और इंतजार करवाने लोग भी नहीं पसंद, पर तूने तो दोनों चीजें की है, यानी तेरी मौत और बेरहम होगी। यह कहने के बाद तन्मय ने उसकी तीसरी उंगली भी काट दी। आदमी की तीन उंगलियां कट चुकी थी, जिस वजह से उसे अब दर्द बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उसके हाथों से लगातार खून बह रहे थे जमीन पर, लेकिन तन्मय को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। वह तो उस आदमी को दर्द से तड़पते हुए देखकर हंसे जा रहा था। तन्मय के चेहरे पर कोई भी इमोशन नजर नहीं आए। वह आदमी अभी भी तन्मय को कुछ नहीं बताया। तन्मय ने जब देखा वह आदमी अभी भी कुछ नहीं बता रहा तो वो गुस्से में उसकी छोटी उंगली को पकड़ा। हालांकि उसे शक है कि उसकी एक्स वाइफ उस आदमी को स्कूल भेजी होगी, पर उसे उस आदमी के मुंह से सच्चाई सुनी थी, क्योंकि तन्मय आहूजा कभी भी उस इंसान को छोड़ता नहीं है जो इंसान उसके बेटे के करीब आने की कोशिश किया। उसने उस आदमी की चौथी उंगली पकड़ी और उसे देखते हुए कहा, अरे तेरी ये उंगली तो मेरी उंगलियों से लंबी है। हूँ, मुझे किसी और के मुझसे अच्छे हाथ नहीं पसंद, खासकर तुझ जैसे कमीने के। ये कहकर तन्मय ने उसकी चौथी उंगली भी काट दी। वह आदमी दर्द से छटपटाने लगा, अपने हाथ को तन्मय के हाथों से छुड़ाने की खूब कोशिश करने लगा, पर तन्मय ने उसके हाथ को इतने कसकर पकड़ा था कि वह आदमी अपनी कोशिशें करते करते थक गया।